हेलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया, आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास कक्षा बारह का हैलोएल्केन तथा हैलोएरीन वाला यूनिट, और ये हैलोएल्केन और हैलोएरीन का पहला लेक्चर है। पर हैलोएल्केन और हैलोएरीन को पढ़ने से पहले बच्चों को organic chemistry में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो आपने क्लास अलेवेंथ में organic chemistry को ढंग से पढ़ रखा है या नहीं पढ़ रखा है, इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको हैलोएल्केन और हैलोएरीन समझ में आएगा या नहीं आएगा। इसलिए हम क्या करेंगे, आज जो हमारा जो मेन टारगेट रहेगा वो रहेगा कार्बनिक रसायन का परिचय। हमें क्लास अलेवेंथ की और क्लास टेंथ की organic chemistry यदि आती है तो हम इस चैप्टर को बखूबी समझ सकते हैं, और यदि organic chemistry हमें नहीं आती है, बेसिक कंसेप्ट्स नहीं आते हैं, तो हम इस चैप्टर को नहीं समझ पाएंगे। मुझे पता है कि यहाँ पर जो आज क्लास में जितने भी बच्चे हैं उन बच्चों में ज़्यादातर बच्चे ऐसे हैं जिनकी organic chemistry के बेसिक्स कमज़ोर हैं। तो सबसे पहले आज का जो हमारा लेक्चर रहेगा वो रहेगा कार्बनिक रसायन का जो इंट्रोडक्शन है, जो कार्बनिक रसायन की नींव है, यानी हमारे क्लास ट्वेल्थ के organic chemistry के जितने भी चैप्टर्स हैं उन चैप्टर्स को बहुत अच्छे तरीके से समझने के लिए हमें organic chemistry के जिन जिन बेसिक टॉपिक्स की आवश्यकता पड़ेगी उन्हें आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है। अब यहाँ कुछ बच्चों के दिमाग में सवाल ये आता है कि सर आपने टाइम रात को दस बजे का क्यों रखा है, रात को दस बजे का टाइम क्यों रखा है? तो दस बजे का टाइम रखने का भी एक बहुत बड़ा कारण है। अभी मैं देख पा रहा हूँ कि कक्षा बारह के जो बच्चे हैं उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कुछ बच्चों की न्यूमेरिकल्स की डिमांड है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि सर थ्योरी चलाओ, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर एन सी ई आर टी के क्वेश्चन लगवाओ। तो अब मैं एक निष्कर्ष पर पहुंचा हूं और मैं एक पोल भी कराऊंगा। निष्कर्ष ये है कि हम सुबह को पाँच या छः बजे एक लेक्चर रखा करेंगे क्लास ट्वेल्थ का, और ये लेक्चर चला करेगा रात को दस बजे। तो हम दिन में दो लेक्चर क्लास ट्वेल्थ के लेंगे लाइव क्लास, ठीक है, जिनमें से एक में तो न्यूमेरिकल और एन सी ई आर टी के क्वेश्चन चलते रहा करेंगे सुबह को पाँच बजे या फिर छः बजे जैसा आप कहोगे, और दूसरे बैच में यानी रात को दस बजे हम थ्योरी के सारे कंसेप्ट क्लियर कर लिया करेंगे। ठीक है बेटे। और आपको पता है organic chemistry का बेसिक्स क्लियर होना कितना जरूरी है। ठीक है। अब अपनी नोटबुक निकाल लो। गुड, हाँ हाँ ठीक है, गुड इवनिंग गुड इवनिंग। मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूँ, आप नोटबुक निकाल लो जल्दी से, अपनी पढ़ना शुरू करते हैं।
देखो बेटे, हमें पता है कि हमें आज स्टार्ट करनी है organic chemistry, और organic chemistry में हम सीधे एकदम halo alkanes and halo arenes के ऊपर अटैक नहीं करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सीधे हमला बोल दिया हैलोएल्केन और हैलोएरीन पर, पहले जरा कुछ बेसिक्स क्लियर कर लें, ठीक है बेटे। देखो, सबसे पहले organic chemistry को पढ़ने से पहले हमें यहां लिख लो, एक हेडिंग लिख लो, हेडिंग लिखो basic concepts, basic concepts of organic chemistry, ठीक है, या ऑर्गेनिक लिख लो, basic concepts of organic. Organic के कुछ बेसिक कंसेप्ट आज हमें सीखने हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी। बस आप अपनी कॉपी पेन निकाल के रखना, जिससे बहुत तेज़ी से मेरे साथ साथ लिखते रहो। आपको बहुत तेज़ी से मेरे साथ साथ लिखना होगा, ठीक है बेटे। Thank you, thank you very much. देखो, तो हमें बेसिक कंसेप्ट में सबसे पहले जो सीखना है ना, सबसे पहले सब बच्चों को पता होना चाहिए, बहुत ज़रूरी पता होना चाहिए कि जब हम कार्बनिक यौगिकों का अध्ययन करते हैं तो सबसे पहले आते हैं हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन ऐसे कार्बनिक यौगिक होते हैं जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन दोनों उपस्थित होते हैं, पता है ना। जिन कार्बनिक यौगिक में कार्बन और हाइड्रोजन दोनों उपस्थित होते हैं, ऐसे कार्बनिक यौगिकों को हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अब हाइड्रोकार्बन समझने बहुत जरूरी हैं और कार्बनिक यौगिकों का नाम समझ में आना बहुत जरूरी है। नाम को समझने के लिए सबसे पहले आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि जो कार्बन एटम्स होते हैं ना हमारे पास, कार्बन एटम्स या कार्बन परमाणु कह दो, कार्बन परमाणुओं की संख्या के आधार पर हमें एल्क के नाम बताने आने चाहिए, एल्क, ठीक है। सबसे पहली बात तो यही है। अब देखो जरा ध्यान से, यदि आपके पास कार्बन परमाणु एक है तो आपको पता है एक कार्बन परमाणु को हम क्या कहते हैं, मैथ। मेरे साथ साथ लिखते रहिए बिल्कुल। दो कार्बन परमाणु हैं तो दो को हम कहते हैं एथ। तीन कार्बन परमाणु हैं तो तीन को हम कहते हैं प्रॉप, ठीक है। चार को क्या कहते हैं बताओ, चार को कहते हैं ब्यूट। ये सब एल्क के नाम हैं। पांच को हम क्या कहते हैं, पांच को कहते हैं पेंट, और छह को कहते हैं हेक्स, सात को हम कहते हैं हेप्ट। मेरे साथ साथ लिखते रहो। आठ को क्या कहते हैं, ऑक्ट, और नौ को क्या कहते हैं, नॉन, और दस को क्या कहते हैं, डेक। तो दस तक तो आपको आने ही चाहिए। दस को हम क्या कहते हैं, डेक। अब यदि आपको ग्यारह की भी जरूरत पड़ रही तो ग्यारह को कहते हैं अनडेक। क्या कहते हैं, अनडेक। और बारह को कहते हैं डूडेक।
Do deck. और तेरह को कहते हैं ट्राईडेक। वैसे दस तक आपको जरूरत पड़ेगी, पर फिर भी आप लिख लो। तेरह को क्या कहते हैं? ट्राईडेक। और चौदह को क्या कहेंगे? टेट्राडेक। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल आने चाहिए ये नाम, ठीक है, ये नाम आपको बिल्कुल आने चाहिए, याद रखेंगे सब बच्चे। तो इन नामों को आपको ध्यान से समझना है, इनकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। मैं इन्हें उठाता हूँ, इनकी ज़रूरत पड़ेगी, मैं इन्हें इधर रख देता हूँ, ठीक है, यहाँ रख दिए। चलो यहाँ इनकी जब जब आवश्यकता पड़ेगी हम तब तब इन्हें यूज़ कर लेंगे। अब चलो अगली बात करते हैं। तो ये हमने जो है कार्बन एटम के नाम सीखे हैं, किसके आधार पर? एल्क के आधार पर। इसे भी उठाओ और इसे यहाँ रखो। कार्बन एटम के नाम सीखे हैं, कार्बन परमाणु की संख्या के आधार पर नाम कैसे लिखे जाते हैं, इनकी हमें आवश्यकता पड़ती है ना बार बार। अब देखो बेटे, जैसे सबसे पहले हमारा जो आज का टारगेट रहेगा ना, जो आज का टारगेट सबसे पहला है वो है हम सब बच्चों को आना चाहिए बेटे एल्केन का नाम, एल्केन, ठीक है। एल्केन तो पता है आपको किसे कहते हैं? एल्केन कहते हैं जब कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड हो, ऐसा हाइड्रोकार्बन, ठीक है। इसका सामान्य सूत्र क्या होता है? सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two. और नाम इसका कैसे लिखा जाता है? एल्क, यहां से छांट के लिखना है और सबके बाद में लिखना है एन। एन का मतलब होता है सिंगल बॉन्ड, ध्यान रखना इस चीज का। एन का मतलब क्या होता है? सिंगल बॉन्ड। यहां लिख लो, यदि कहीं एन लिखना है तो एन का मतलब सिंगल बॉन्ड है, और ई एन ई, ईन का मतलब होता है डबल बॉन्ड, और वाई एन ई इसका मतलब होता है ट्रिपल बॉन्ड। ये तीन चीज भी हमें जरूर पता होनी चाहिए, ठीक है, ये तीन चीज भी हमें जरूर पता होनी चाहिए बेटे। यहाँ एक लाइन खींच लेते हैं इधर, जिससे हम लाइन से इधर ना जाएं। चलो अब करते हैं स्टडी आगे। देखो बेटे, हमें जैसे कि मान लो कार्बन परमाणु, एन का मतलब कार्बन परमाणु की संख्या है। जैसे एक कार्बन परमाणु होगा, एन के जगह एक रखना जरा, एन के जगह एक रखोगे तो क्या बनेगा? सी एच, एन के जगह एक रखा, दो एकम दो और दो चार, सी एच फोर। तो सी एच फोर का नाम क्या होगा? एक कार्बन को एल्क लिखना है यहां से छांट के, और एन सब के साथ लिखना ही है। एक कार्बन का मतलब मैथ, एल्क के जगह क्या लिखेंगे हम? मैथ, और एन सब के साथ लिखना ही है। तो सी एच फोर का नाम होता है मेथेन। और सी एच फोर का स्ट्रक्चर ऐसा होता है कि ये कार्बन है और इसके चारों तरफ चार क्या जुड़े हुए हैं? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन तो जोड़ दोगे इसके चारों तरफ चार, ऐसे ये होता है सी एच फोर मीथेन। अब एन की जगह दो रखो आप, ये हो जाएगा सी टू एच, दो रखोगे, दो रखोगे यहाँ, दो दूनी चार और दो छः, सी टू एच सिक्स। बताओ क्या नाम होगा इसका? दो कार्बन वाले एल्क को क्या कहते हैं? एथ। तो इसका नाम होगा एथ और एन तो सबके साथ लगाना ही है, एथेन। क्या नाम होगा? एथेन। और एथेन का मतलब दो कार्बन है, तो आपको दो कार्बन बनाने हैं और उनके बीच बनाना है सिंगल बॉन्ड। आपको पता है कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? चार। तो चार तो इसके ऊपर बॉन्ड होने चाहिए, चार जिनमें से एक एक बॉन्ड है, तीन तीन बॉन्ड की कमी है। इन तीनों बॉन्ड के ऊपर जब आप हाइड्रोजन पूरे करोगे ना, तो अपने आप हाइड्रोजन की संख्या आपको बिल्कुल वही मिलेगी जो वहाँ फार्मूले में है, अणुसूत्र में। छह हाइड्रोजन है ना, देखो छह ही आ गए अपने आप, ठीक है। अब n की जगह जरा तीन रख के देखना, यहाँ तीन लिख रहे हैं ना मेरे साथ साथ, n की जगह तीन रखो, सी थ्री एच तीन रखोगे, तीन दूनी छः और दो आठ, सी थ्री एच एट। तीन कार्बन वाले एल्क को ढूंढो क्या है, तीन कार्बन वाले एल्क को हम कहते हैं प्रॉप, तो यहाँ लिखेंगे हम प्रॉप, क्या लिखेंगे? प्रॉप। और एन माने होता है सिंगल बॉन्ड, तो इसका नाम है प्रोपेन। तो तीन कार्बन आपको जोड़ने हैं, तीन कार्बन जोड़ लोगे, एक कार्बन, दूसरा कार्बन और तीसरा कार्बन। अब देखो यहाँ एक बात सीखनी है आपको, आपने तीन कार्बन जोड़ तो दिए, इनकी संयोजकता भी तो पूरी करनी है। संयोजकता पूरी करने के लिए हाइड्रोजन जोड़ने पड़ेंगे। इस कार्बन के पास एक बॉन्ड है, तीन बॉन्ड की कमी है, तो तीन हाइड्रोजन जुड़ जाएंगे, तो यहीं लिख दो इसे। इस कार्बन के पास दो संयोजकता पूरी हो रही, इसकी दो की कमी है, तो दो हाइड्रोजन जोड़ने पड़ेंगे। इसके पास एक बॉन्ड है तो तीन हाइड्रोजन जोड़ने पड़ेंगे, तो हाइड्रोजन तीन और तीन छः और दो आठ, देखो आठ अपने आप आ गए। अब n बराबर चार रख के देखना, सी फोर एच चार दूनी आठ और दो दस, सी फोर एच टेन। बताओ एल्क की जगह क्या लिखेंगे आप? एल्क की जगह चार के लिए लिखेंगे ब्यूट, तो इसका नाम है ब्यूट और एन। ब्यूट माने चार कार्बन और एन माने सिंगल बॉन्ड, ठीक है। अब देखो चार कार्बन हैं, एक दो तीन चार, कितने हाइड्रोजन जोड़ने हैं? तीन। यहाँ कितने जोड़ने हैं? दो। यहाँ कितने जोड़ने हैं? दो। और यहाँ कितने जोड़ने हैं? तीन। तीन और तीन छः और चार दस हो गए दस। यदि आप n की जगह पाँच लिखोगे तो पाँच दूनी दस और दो बारह, देखो पाँच दूनी दस और दो बारह, सी फाइव एच ट्वेल्व। तो कौन सा एल्केन होगा? पांच कार्बन वाला एल्केन होगा। देखो पांच को क्या कहते हैं? पेंट। पांच कार्बन वाले एल्केन को हम पेंटेन कहते हैं। कार्बन पांच बनाने हैं, हाइड्रोजन भी मैं साथ के साथ बना रहा, देखो एक दो तीन चार और लास्ट वाले के ऊपर कितने हाइड्रोजन जोड़ने हैं? तीन, ठीक है। अब यदि आपके पास n बराबर छः है तो छः दूनी बारह और दो चौदह, सी सिक्स एच फोर्टीन। छः कार्बन वाले एल्केन को आप क्या कहोगे? हेक्सेन। तो हम यहाँ लिखेंगे हेक्स माने छः कार्बन, एन माने सिंगल बॉन्ड। छः कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन और छठा कार्बन। लो, बिल्कुल उतने ही कार्बन और हाइड्रोजन हुए। आप यदि यहाँ लिखना चाहते हो सात कार्बन परमाणु से, तो सात दूनी चौदह और दो सोलह, सी सेवन एच सिक्सटीन, सात कार्बन वाला एल्केन, क्या नाम होगा? क्या नाम होगा? हेप्टेन। तो इसका नाम हो जाएगा हेप्ट एन। और हेप्टेन सात कार्बन बना लोगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात बना लोगे, ये हुए सात कार्बन। ठीक है बेटे, सात कार्बन हो गए। कोई बात नहीं रोहार, कोई बात नहीं, आप समझते रहो ध्यान से, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट लो। शुभ रात्रि, शुभ रात्रि। स्क्रीनशॉट लो बेटे, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलो आगे चलते हैं। देखो आपको पता चल गया कि एल्क का हमें कैसे इस्तेमाल करना है। बस ध्यान ये रखना है, meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec, इनका इस्तेमाल करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। अब एल्केन के बाद बेटे आपको पता होना चाहिए, नंबर दो पर आपको पता होना चाहिए बेटे एल्कीन। एल्क माने कार्बन परमाणु की संख्या, ईन माने डबल बॉन्ड, यानी जब कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है तो एल्कीन बनता है। और इसमें जो फार्मूला होता है ना, सामान्य सूत्र, वो होता है C N H two N, ये इसका सामान्य सूत्र होता है। और इसका नाम कैसे लिखेंगे? इसका नाम लिखेंगे एल्क प्लस ईन। एल्क कहाँ से छांट लेंगे? एल्क यहाँ से छांट लेंगे हम, ये एल्क हैं सारे लिखे हुए, ठीक है। एल्क यहाँ से छांटना है। एक काम करता हूँ मैं, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, बस यहां तक लिख दूं। कौन से लिखे? एक दो तीन चार पाँच छः सात, इन्हें यूज कर लेंगे हम। चलो स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस, बस आप ध्यान से समझते रहना हर एक चीज को। देखो सबसे पहले हम बात करते हैं, यदि हमारे पास एक कार्बन हो, एक कार्बन है तो हम लिखेंगे सी एच, एक दूनी दो, सी एच टू। अब आप सी एच टू का नाम लिखने जाओगे, सी एच टू माने एक कार्बन वाला एल्कीन, जैसे methene, ethene, propene, butene, pentene, hexene, heptene, octene, nonene, decene, undecene, dodecene, tridecene, tetradecene, ऐसे ही तो लिखोगे आप। तो हमारे पास एक कार्बन वाला एल्कीन क्या होगा? मैथीन। हमने लिख लिया M E T H E N E. और जब हम इसकी संरचना बनाने गए तो एक कार्बन है और डबल बॉन्ड बनाना है, तो एक कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड बना दोगे क्या आप? यूं बताओ, अकेले कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड बना दोगे क्या? ठीक है, <laughs> अकेले कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड बना दोगे क्या? आपने एथीन तो लिख दिया, मैथीन तो लिख दिया, पर आप एक कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड नहीं बना सकते। यदि आप इस पे दो हाइड्रोजन जोड़ोगे, एक यहाँ जोड़ दिया और एक यहाँ जोड़ दिया, तो बताओ कार्ब सी एच टू तो बन गया, कार्बन की संयोजकता पूरी नहीं हुई, और दूसरा यह है कि डबल बॉन्ड भी नहीं बना। जब संयोजकता भी नहीं पूरी हुई और डबल बॉन्ड भी नहीं बना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हमने सही संरचना और सही सूत्र नहीं लिखा है। और जब सही संरचना और सही सूत्र नहीं लिखा है तो इसका मतलब यह है कि हमारा जो मैथीन है इसे सिर्फ बोल सकते हैं, प्रकृति में मैथीन उपलब्ध नहीं होता है। मैथीन कुछ होता ही नहीं इस दुनिया में, मैथीन कुछ नहीं होता बेटे, ठीक है। तो इसका मतलब दो कार्बन से ही हमें स्टार्ट करना पड़ेगा। एन के जगह दो रखो आप, दो रखोगे तो सी टू, जब आप एन की जगह, पहले इसे अंडरलाइन कर देता हूं, इसे अंडरलाइन कर देता हूं, जब एन की जगह क्या रखेंगे, दो। जब आप एन की जगह दो रखोगे तो क्या होगा बताओ? एन की जगह दो रखोगे तो सी टू एच फोर, और सी टू एच फोर का नाम बताओ जरा क्या होगा? दो कार्बन वाली एल्कीन, एथीन, एथीन, और एथीन में देखो स्ट्रक्चर बना के दो कार्बन बनाने हैं, डबल बॉन्ड से जोड़ने हैं। दो बॉन्ड की इसके ऊपर कमी है और दो बॉन्ड की इसके ऊपर कमी है, तो वो कमी हाइड्रोजन से पूरी कर दी हमने। अब तीन कार्बन होंगे तो सी थ्री एच, तीन दूनी कितने हो जाएंगे, छः। देखो बस दुगना ही करना है, तो क्या बनेगा, तीन कार्बन वाली एल्कीन, वहां से देख के बताओ क्या नाम होगा, क्या नाम होगा, प्रोपीन। और प्रोपीन का फार्मूला, आपको तीन कार्बन बनाने हैं, किसी भी जगह डबल बॉन्ड बना देना दोनों में से। मान लो यहाँ डबल बॉन्ड बना दिया, हाइड्रोजन पूरे करो, इसके ऊपर तीन हाइड्रोजन जुड़ेंगे, तीन बॉन्ड हैं एक जुड़ेगा, दो बॉन्ड हैं दो हाइड्रोजन जुड़ेंगे। देखो दो और एक तीन और तीन छः, देखो छः ही तो हाइड्रोजन थे। तो आप अब एन की जगह चार रख के देखो क्या फार्मूला बनेगा, C four H eight. C four H eight का नाम बताओ क्या होगा, चार कार्बन वाली एल्कीन, वहां से देख के बताओ क्या होगा। चार कार्बन को कहते हैं ब्यूट और डबल बॉन्ड को कहते हैं ईन। चार कार्बन और डबल बॉन्ड, एक दो तीन और चार, कहीं भी बना दो डबल बॉन्ड। मान लो यहाँ बना दिया किसी एक जगह, ये हाइड्रोजन तीन जुड़ेंगे आपको भी पता, और यहाँ भी तीन जुड़ेंगे क्योंकि इन कार्बन के पास एक एक बॉन्ड है। इस कार्बन के पास तीन बॉन्ड है तो एक हाइड्रोजन जुड़ेगा, तीन बॉन्ड है तो एक हाइड्रोजन जुड़ेगा। हाइड्रोजन गिन के देख लो, तीन और तीन छः और दो आठ, ये लिखे हुए देखो आठ, कितने लिखे हुए हैं, आठ लिखे हुए हैं ना। अब आप पांच कार्बन लेके देखो, सी फाइव एच टेन, बताओ पांच कार्बन वाली एल्कीन को आप क्या कहोगे? पांच कार्बन को हम कहते हैं पेंट और डबल बॉन्ड को कहते हैं ईन, पेंटीन। पांच कार्बन है, एक दो तीन चार पांच, कहीं भी डबल बॉन्ड लगाओ जहां इच्छा है, यहां लगा दो। चलो अब पूरे करो आप, दो, इसके पास तो तीन बॉन्ड है, एक की जरूरत है, दो बॉन्ड है, दो की जरूरत है, दो बॉन्ड है, दो की जरूरत है, एक बॉन्ड है, तीन की जरूरत है। गिन के देख लेना, तीन और दो पाँच और दो सात और एक आठ और दो दस, देखो दस ही आगे। यदि छह कार्बन लोगे तो हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, बारह। छह कार्बन वाले एल्कीन का नाम बताओ, छह कार्बन है तो हेक्स और डबल बॉन्ड है तो ईन, छह कार्बन वाला एल्कीन, ठीक है। सी एस थ्री कहीं भी लगा दूंगा मैं, C S two C H double bond C H single bond C, कितने हुए, एक दो तीन चार पाँच और एक छः। लो हाइड्रोजन गिन के देख लेना, हाइड्रोजन बारह ही आएंगे। देखो तीन और तीन छः और चार दस और दो बारह, बारह हाइड्रोजन आए। देखो यदि आप सी सेवन करोगे तो H कितने हो जाएंगे, सात दूनी चौदह। सात कार्बन वाले एल्कीन का नाम बताओ, सात कार्बन को हम कहते हैं हेप्ट, तो इसका नाम होगा हेप्ट ईन। क्या होगा, हेप्ट ईन और हेप्टीन। देखो एक कार्बन, दो कार्बन, कहीं भी लगा दूंगा, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन, ठीक है, और छह कार्बन। अब ध्यान से देखना, डबल बॉन्ड, सात कार्बन। देखो जरा ध्यान से, वैलेंसी पूरी है ना, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है। इस तरीके से आप एल्कीन सीखोगे। क्या सीखोगे बेटे, एल्कीन। समझ में आई बात? लिख लिया बेटे सबने? स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट लो। ले लिया स्क्रीनशॉट? ठीक है। देखो चलो आगे चलते हैं। एक चीज ध्यान रखनी है सब बच्चों को, एक चीज तो यह ध्यान रखनी है कि कहीं भी सिंगल बॉन्ड है तो इसका मतलब आपको क्या लिखना है, एन। क्या लिखना है, सिंगल बॉन्ड के लिए एन शब्द का प्रयोग करते हैं, डबल बॉन्ड के लिए ईन का प्रयोग करते हैं और ट्रिपल बॉन्ड के लिए आइन का प्रयोग करते हैं। एक के लिए मैथ, दो के लिए एथ, ठीक है, तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट, छह के लिए हेक्स, सात के लिए हेप्ट, और बाकी मैंने आपको चौदह पंद्रह तक लिखवा दिए थे अभी स्टार्टिंग में ही, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब आपको हाइड्रोकार्बन में पता होने चाहिए अगला नंबर पर alkyne, A L K Y N E. Alkyne का मतलब होता है जब कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड हो, ठीक है। इनका जो सामान्य सूत्र होता है वो होता है, यहां लिख लो, C N H two N minus two.
और सामान्य नाम इनका होता है एल्क, वहां से छांट के लिखो, प्लस आइन, ट्रिपल बॉन्ड के लिए लिखो आइन। तो एल्काइन, एल्काइन सीखते हैं, यानी triple bonded hydrocarbon. Triple bond वाले हाइड्रोकार्बन कौन कौन से हैं उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लो। देखो बेटे, C N H two N minus two से हम स्टार्ट करेंगे। आपको पता है कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड की आवश्यकता है, और ट्रिपल बॉन्ड तो बेटे अकेले कार्बन में तो कभी बन ही नहीं सकता ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है, ठीक है, अपनी तरफ से नहीं बन सकता ट्रिपल बॉन्ड, बिल्कुल बना सकते हैं बेटे बिल्कुल। तो ट्रिपल बॉन्ड नहीं बनता है अकेले कार्बन के बीच, तो आप क्या काम करोगे, आप दो कार्बन से स्टार्ट करोगे, यानी सी टू से, सी टू से स्टार्ट करो, दो दूनी चार में से दो गए दो, सी टू एच टू। तो सी टू एच टू का नाम बताओ क्या होगा, सी टू एच टू कौन सा एल्काइन है, यह एल्काइन है ना, methyne, ethyne, propyne, butyne, pentyne, hexyne, heptyne. तो कौन सा होगा, दो कार्बन है तो मेथाइन, सॉरी एथाइन, दो कार्बन को तो एथ कहते हैं, एथ प्लस वाई एन ई। दो कार्बन है और ट्रिपल बॉन्ड है, तो एक बॉन्ड की इस, इसके ऊपर कमी है और एक की इसके ऊपर कमी है। देखो दो ही हाइड्रोजन यहाँ थे और दो ही वहां आए जब हमने संयोजकता पूरी की। तीन कार्बन से बताना क्या बनेगा, तीन कार्बन से तीन दूनी छह में से दो गए चार, सी थ्री एच फोर। तीन कार्बन वाला एल्काइन, तीन कार्बन को हम कहते हैं प्रॉप और ट्रिपल बॉन्ड को कहते हैं आइन, प्रोपाइन। तीन कार्बन, एक दो तीन, कहीं भी लगा दो ट्रिपल बॉन्ड। मान लो आपने यहाँ लगा दिया ट्रिपल बॉन्ड, तो हाइड्रोजन पूरे करो तीन, इसके पास तो हाइड्रोजन की जरूरत ही नहीं क्योंकि तीन बॉन्ड तो इधर हो गए, एक इधर, चार संयोजकता पूरी होगी, इसके ऊपर जरूरत है एक की, तो तीन और एक चार ही तो हाइड्रोजन आए जब हमने संयोजकता पूरी करी। एन बराबर चार देखना लेके जरा क्या होगा, एन बराबर चार लेके देखो तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ में से दो गए छः, सी फोर एच सिक्स। तो चार कार्बन वाला एल्काइन क्या होगा, चार कार्बन को आप कहते हो ब्यूट और ट्रिपल बॉन्ड को कहते हो आइन, ब्यूटाइन। तो ब्यूटाइन चार कार्बन, एक दो तीन चार, हाइड्रो एक जगह ट्रिपल बॉन्ड बना दो, मान लो यहां बना दिया, पूरे करो, यहाँ कितने हाइड्रोजन होंगे तीन, इसे हाइड्रोजन की जरूरत नहीं क्योंकि तीन और एक चार पूरे बॉन्ड हो रहे इसके, इसके भी चार बॉन्ड हो रहे, तीन और एक चार, इसे हाइड्रोजन की जरूरत है तीन की क्योंकि एक बॉन्ड था। तो देखो छह ही तो आए हाइड्रोजन। इसी तरीके से आप बना सकते हो सी फाइव एच क्या होगा एट, देखो पांच दूनी दस में से दो गए आठ, क्या बनेगा बताओ, पांच कार्बन है तो पेंट और ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन, पेंटाइन। क्या हुआ पेंटाइन, पांच कार्बन, एक दो तीन चार पांच, हाइड्रोजन जोड़ने हैं, पहले कहीं भी ट्रिपल बॉन्ड लगा दो। चलो इस बार सबसे शुरू में लगा देते हैं ट्रिपल बॉन्ड।
तीन बॉन्ड हैं, एक की जरूरत है, चार बॉन्ड पूरे हैं, दो बॉन्ड हैं इसके पास, दो की जरूरत है, दो बॉन्ड इसके पास भी हैं, इसके पास एक बॉन्ड है, तीन की जरूरत है। गिन के देख लो, तीन और दो पाँच और दो सात और एक आठ, देखो आठ ही थे। बताओ कर लोगे क्या? अब यदि मैं आपको कहूं कि मुझे छह कार्बन वाला एल्काइन बना के दिखाओ तो आप कहोगे छह दूनी बारह में से दो गए दस, C six H ten, C six H ten छह कार्बन वाला एल्काइन, कौन सा एल्काइन होगा? हेक्साइन। तो इसका नाम हम लिखेंगे hexyne, H E X Y N E, hexyne. छह कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड, एक काम करो वो ज़्यादा आगे निकल गया, देखो ध्यान से, यहीं लगा देते हैं। चलो ट्रिपल बॉन्ड कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच और छः। इसके पास तीन हाइड्रोजन जरूरत है, इसे नहीं जरूरत है, इसे नहीं जरूरत है, दो हाइड्रोजन इसे चाहिए। आपको चार चार संयोजकता पूरी करनी, बॉन्ड जितने बॉन्ड की कमी है, ये तो इसमें तो तीन आएंगे, जितने बॉन्ड की कमी है। देखो तीन और तीन छः और चार दस, और यहाँ भी दस थे, देखो अपने आप आ गई ना संख्या बिल्कुल सही, दस थे ना यहाँ भी, ठीक है। तो इस तरीके से आप एल्काइन बनाओगे बेटे, क्या बनाओगे? एल्काइन। चलो एक एल्काइन और बना लो, सी सेवन एच, बताओ सात दूनी चौदह में से दो गए, सात दूनी चौदह में से दो गए बारह। सात कार्बन वाला एल्काइन क्या होता है? हेप्टाइन। क्या होता है? हेप्टाइन। और हेप्टाइन बना के देख लो आप, एक कार्बन ऐसे बना लो, दूसरा कार्बन बना लो, कहीं भी बना दूंगा बीच में, तीसरा कार्बन बना लो, चौथा कार्बन बना लो, कितने बनाने हैं, पांचवा बना लो और छठा बना लो, सातवां बना लो, बस एक ही तो जुड़ेगा उसके ऊपर। हाइड्रोजन गिन के देख लेना, तीन और दो पाँच और दो सात और दो नौ और दो ग्यारह और एक बारह, देखो बारह ही आए, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट लो। ले लिया हमारे देश के बच्चों ने स्क्रीनशॉट ले लिया। वैसे जो बच्चे लिखते रहते हैं ना, सबसे अच्छा वही होता है जो लिखता है बच्चा साथ साथ। आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो यदि छूट जाता है। Welcome Dheeraj Namdev, welcome. देखो अब मैं आपको एक बात बता रहा हूं, बहुत बढ़िया, ध्यान से समझना आप इस बात को बस, ठीक है। आप एक चीज ध्यान रखना, एक हेडिंग डाल लो नोट, क्या ध्यान रखना है वो सीख लो जरा। ये ध्यान रखना है कि ये जो एल्केन हमने पढ़े थे ना सबसे पहले आज, एल्केन, एल्केन को हम कहते हैं संतृप्त हाइड्रोकार्बन या सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। संतृप्त कह दो या सैचुरेटेड कह दो, एक ही बात है।
ठीक है, एल्केन को हम संतृप्त हाइड्रोकार्बन या सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। सवाल खड़ा होता है जी क्यों एल्केन को आप संतृप्त हाइड्रोकार्बन क्यों कह रहे हैं? संतृप्त का मतलब जो पूरा भरा हुआ है। पूरा भरा हुआ का मतलब समझ रहे हैं आप? पूरा भरा हुआ का मतलब यह है कि जो और ज़्यादा कुछ खा पी नहीं सकता, अपने ऊपर जोड़ नहीं सकता किसी और चीज़ को। जब मैं खाना खाने बैठता हूँ और मैं यहाँ तक भर जाता हूँ खाते खाते <laughs> यहाँ तक, तो मैं कहता हूँ कि मैं संतृप्त हो चुका हूँ और नहीं खा सकता बिल्कुल भी, यानी मैं भोजन का योग आत्मक अभिक्रिया अपने ऊपर नहीं कर सकता और ज़्यादा। तो जो आप ये एल्केन पढ़ते हो ना, एल्केन माने सिंगल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन, ये अपने ऊपर योगात्मक अभिक्रिया कदापि नहीं दिखा सकते बिल्कुल भी, इसलिए हम इन्हें सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन या संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। जैसे मान लो मैं कहूँ कि मेरे पास सी एच फोर है, तो सी एच फोर तो सिंगल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन है, देखो जरा ये सी एच फोर है। अब मैं कह रहा कि सी एच फोर के ऊपर आप थोड़े से हाइड्रोजन और जोड़ दो, थोड़े से हाइड्रोजन और जोड़ दो, तो आप कहोगे कि सर कार्बन की संयोजकता तो चार होती है और चार रुपये ही हाइड्रोजन जुड़े हुए, और आप कह रहे दो हाइड्रोजन और जोड़ दो इसके ऊपर, तो आप कहोगे जी रिएक्शन होने की ही नहीं है। मैं पूछूंगा क्यों नहीं होने की रिएक्शन? आप कहोगे कि रिएक्शन इसलिए नहीं होने की क्योंकि इसका पेट पहले ही भरा पड़ा पूरा, ये और हाइड्रोजन को कहाँ जोड़ लेगा अपने ऊपर। जब पेट भरा पड़ा तो इसे आप कहोगे जी संतृप्त है। ये क्या है? संतृप्त। और जब ये संतृप्त है तो इसलिए हम सिंगल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन को, यानी एकल बंध वाले हाइड्रोकार्बन को हम कहते हैं संतृप्त हाइड्रोकार्बन या सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। ठीक है। और जो हमने पढ़े थे बेटे एल्कीन, एल्कीन माने डबल बॉन्ड वाले, और इन्हीं के साथ पढ़े थे एल्काइन यानी ट्रिपल बॉन्ड वाले। एल्कीन और एल्काइन जो होते हैं ना, ये योगात्मक अभिक्रिया दिखा सकते हैं, इसलिए इन्हें कहते हैं अनसैचुरेटेड यानी असंतृप्त, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। क्या कहते हैं? असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। देखो मान लो मैं कहूं कि कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, ये लिया एल्कीन, इसके पास दो हाइड्रोजन इसके पास हैं और दो हाइड्रोजन इसके पास हैं, और हम कह रहे हैं कि यार इसके ऊपर आप हाइड्रोजन का रिएक्शन कर दो जरा। आप कहोगे जी बिल्कुल हो जाएगा। मैं पूछूंगा कैसे हो जाएगा? आप कहोगे जी ये डबल बॉन्ड में से एक सिग्मा बॉन्ड है, एक पाई बॉन्ड है, इनमें से एक बॉन्ड तोड़ दो ना जो पाई बॉन्ड होगा, और ये जो हाइड्रोजन है इन दोनों हाइड्रोजन को कहो कि एक तो इधर आगे जुड़ जाए और एक जुड़ जाए इधर आगे। मैं कहूँगा ठीक है, फिर क्या होगा आगे बताओ। आप कहोगे जी अब क्या होगा, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड बचेगा, और इस पहले वाले कार्बन पे दो तो हाइड्रोजन पुराने थे, एक नया जुड़ गया आके, दो तो थे पुराने, एक नया जुड़ गया, ठीक है। देखो ये है नए वाला। इसी तरीके से इस वाले कार्बन के ऊपर भी दो हाइड्रोजन तो पुराने थे, एक नया हाइड्रोजन आके जुड़ गया। तो बताओ सिंगल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन नहीं बन गया क्या? एक बॉन्ड वाला हाइड्रोकार्बन बन गया। अब मैं कहूँ जरा हिम्मत हो तो इसके ऊपर जरा रिएक्शन करा के दिखाओ हाइड्रोजन की, आप कहोगे असंभव, हो ही नहीं सकता, इसके ऊपर हाइड्रोजन को आप जोड़ ही नहीं सकते। मैं पूछूंगा क्यों नहीं जोड़ सकते, आप कहोगे जी इसने भी चार सिंगल बॉन्ड बना लिए, इसने बना लिए चार सिंगल बॉन्ड, अब योगात्मक अभिक्रिया नहीं होगी। तो आपको पता है कि जो हमारा सिंगल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन होता है यानी एल्केन, वो योगात्मक अभिक्रिया नहीं दिखा सकता, इसलिए उसे हम कहते हैं संतृप्त हाइड्रोकार्बन या सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। और जो डबल बॉन्डेड या ट्रिपल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन होते हैं वे योगात्मक अभिक्रिया दिखा सकते हैं। ट्रिपल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन तो दो बार दिखा सकता है योगात्मक अभिक्रिया, ठीक है। बेटे सतीश चंद सर आज छह बजे की क्लास क्यों नहीं थी? छह बजे की क्लास क्यों नहीं थी, ये क्वेश्चन पहले बच्चे ने पूछा है आज, जब से क्लास नहीं हुई पहले बच्चे ने पूछा है क्वेश्चन, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। उसका रीजन है बेटे क्लास क्यों नहीं ली थी। अब हमें तीन बात पता चल गई, एल्केन के नाम आगे, एल्कीन के आगे, एल्काइन के आगे। अब हमें अगले स्टेप पर क्या सीखना है, देखो अगले स्टेप पर हम यहां से स्टार्ट करते हैं। हमें सीखना है बेटे एल्काइल ग्रुप। हेडिंग लगाओ एल्काइल ग्रुप। ये एल्काइल ग्रुप के नाम भी आने चाहिए आपको जरूर, जब भी आप organic chemistry समझोगे। आर के बाद एक बॉन्ड खाली है, ये इसका संकेत है एल्काइल ग्रुप का। इसका सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus one, ये होता है। और इसका जो सामान्य नाम होता है वो होता है एल्क। एल्क में बस आपको आइल जोड़ना है, ये इसका सामान्य नाम होता है। तो क्या होता है एल्काइल ग्रुप और इसके नाम कैसे लिखे जाते हैं, ये भी चीज हमें बिल्कुल बखूबी आनी चाहिए कि कैसे इसके नाम लिखे जाते हैं। ध्यान रखना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, meth eth prop but pent hex hept oct, ठीक है, ये ध्यान रखना कम से कम। स्टार्ट करें प्रैक्टिस। देखो सबसे पहली बात, यदि मैं कहूं एन के जगह एक रख लो, तो एन के जगह एक रखोगे तो आप बनाओगे सी एच थ्री, एन के जगह एक रखोगे और एक बॉन्ड दिखाओगे इसके ऊपर। एक संयोजकता इसकी खाली है। देखो कार्बन जब तीन हाइड्रोजन से जुड़ेगा तो परेशानी तो इसकी बरकरार है क्योंकि एक बॉन्ड तो खाली पड़ा है इसका। तो खाली बॉन्ड आपको दिखाना है कि कौन सा बॉन्ड इसका खाली है, बेचारा क्यों परेशान है। ये हमने दिखाया कि इसका ये बॉन्ड क्या है, खाली। चलो इसे थोड़ा सा इसके पास दिखा देते हैं यहाँ, ठीक है। तो इसका नाम एल्क की जगह एक कार्बन है तो मैथ, एल की जगह एक कार्बन है तो मैथ, और वाई एल लिखना ही है, मिथाइल ग्रुप है। कौन सा ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप। और स्ट्रक्चर आपको पता ही है कैसा बनेगा। इस कार्बन के ऊपर तीन हाइड्रोजन आप ऐसे जोड़ दोगे, ऐसे ये जोड़ दिए तीन हाइड्रोजन और एक बॉन्ड दिखा दिया, ये इसका स्ट्रक्चर हो गया मिथाइल ग्रुप का, ठीक है। यदि मैं आपको कहूँ दो कार्बन वाला बना के दिखाना तो आप कहोगे sir C two H five बनेगा और एक बॉन्ड खाली पड़ा रहेगा, सी टू एच फाइव। देखो दो दूनी चार और एक पांच ही तो हुए। तो ये एल्काइल ग्रुप हैं, जैसे methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl, hexyl, heptyl, octyl. Carbon परमाणुओं की संख्या के आधार पर ये सारे नाम हैं। वाई एल तो सबके साथ लगना है, एल्क के नाम है ये सारे के सारे। तो दो कार्बन वाला एल्काइल ग्रुप, वहां से देखो दो कार्बन वाले एल्क को क्या कहते हैं, एथ। तो क्या बनेगा, इथाइल। इसका नाम है इथाइल। क्या नाम है, इथाइल। इथाइल है तो दो कार्बन है, यहां बना देता हूं, दो कार्बन है, एक कार्बन तो ये बना दिया, दूसरे कार्बन पर इस तरह बनाएंगे अब, यानी एक बॉन्ड खाली छोड़ना ना, इसलिए दो जोड़े हाइड्रोजन, नहीं तो मैं तीन जोड़ता तो संयोजकता ही पूरी हो जाती, खेल ही खत्म हो जाता सारा, ठीक है। अब यदि तीन कार्बन है तो क्या बनेगा बताओ, सी थ्री, देखो तीन दूनी छह और एक सात, सी थ्री एच सेवन, एक बॉन्ड खाली, क्या नाम होगा बताओ, तीन कार्बन वाले एल्काइल का क्या नाम होगा, प्रोपाइल। तीन कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन और तीसरे कार्बन की एक संयोजकता कम करके खाली बॉन्ड दिखाओ, एक संयोजकता कम करके खाली बॉन्ड दिखाओ, ठीक है। अब यदि चार कार्बन है हमारे पास तो सी फोर एच, बताओ चार कार्बन है तो क्या बनेगा, चार दूनी आठ और एक नौ, सी फोर एच नाइन, क्या नाम होगा बताओ, क्या नाम होगा, कौन सा एल्काइल होगा। चार कार्बन को ब्यूट कहते हैं, ब्यूटाइल, चार कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, एक संयोजकता खाली पड़ी इसकी, ये ब्यूटाइल है। इसी तरह इसका भाई होगा सी फाइव एच, पांच दूनी दस और एक ग्यारह, सी फाइव एच इलेवन, पांच कार्बन वाला एल्काइल पेंटाइल, क्या नाम होगा, पेंटाइल। एक कार्बन सी एच थ्री, दो कार्बन सी एच टू, तीसरा कार्बन सी एच टू, चौथा कार्बन सी एच टू और पांचवा कार्बन सी एच टू और एक बॉन्ड खाली। ये स्ट्रक्चर है, हाइड्रोजन गिन के देख लेना, हर बार इतने ही आएंगे। तो ये होते हैं एल्काइल ग्रुप, ठीक है, ठीक है पी के संदीप, ये होते हैं बेटे।
अमित सिंह सर आपको पहले न्यूमेरिकल सीरीज करानी चाहिए थी, नहीं बाद में रिवीजन के समय दिक्कत आती है सर। बेटे कल सुबह को पाँच बजे तैयार रहना, न्यूमेरिकल सीरीज आपको दर्शन देगी सुबह को पाँच बजे, ठीक है बेटे? ले लिया स्क्रीनशॉट? ठीक है, सुबह को पाँच बजे न्यूमेरिकल सीरीज आपको दर्शन देगी, पाँच बजे या छः बजे तैयार रहना बस आप, ठीक है, आप तैयार रहना। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था और अब भी मैं बता रहा कि हमने डिसाइड किया है कि हम न्यूमेरिकल वाला लेक्चर भी कंटिन्यू रखेंगे और ये थ्योरी वाला भी कंटिन्यू रखेंगे। रात को दस बजे तो थ्योरी चला करेगी और सुबह को पाँच बजे चला करेंगे न्यूमेरिकल, ठीक है हमारे देश के बच्चों, समझ में आ रहा है ना? देखो देखो अब हम बात करेंगे बेटे, थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा आपको। हम थोड़ी सी बात यहाँ करेंगे, एल्काइल ग्रुप तो हो गया, एक थोड़ा सा आप ये भी सीख लो, इसकी जरूरत हमें चैप्टर में पड़ेगी। आप सीख लो ये शब्द हेलो का मतलब क्या है। हेलो, हेलो कह दो या फिर आप हेलोजन भी कह सकते हो, हेलोजन, ठीक है, या फिर आप हेलाइड भी कह सकते हो, हेलाइड वैसे पता होगा आपको। और इसे एक्स से प्रदर्शित करते हैं, इसका जो डिनोट करते हैं एक्स से डिनोट करते हैं हम इसे, हेलोजन को। इसमें एक बात सीखनी है कि हेलोजन जो हमारे सत्रहवें वर्ग के तत्व हैं उन्हें सबको हेलोजन कहते हैं, जैसे F C L B R I, फूल कली बाहर आई, ठीक है। अब F का मतलब होता है आप फ्लोरो, फ्लोरो, या तो आप फ्लोरो कहो या फिर आप फ्लोराइड कहो, ठीक है, फ्लोरो कह दो या फ्लोराइड कह दो। सी एल का मतलब होता है क्लोरो, या फिर आप कह दो क्लोराइड, ठीक है, क्लोरो कह दो या क्लोराइड कह दो। बी आर का मतलब होता है ब्रोमो, या फिर आप ब्रोमाइड कह दो, मेरे साथ साथ लिख रहे हैं ना आप। और आई का मतलब होता है आयोडो, या फिर हम कह सकते हैं आयोडाइड। इनकी जरूरत हमें पड़ेगी, एक स्क्रीनशॉट ले लो आप, ले लो बेटे जल्दी से स्क्रीनशॉट, इनकी हमें आवश्यकता पड़ेगी, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी इनकी। ले लिया स्क्रीनशॉट? हाँ जी लक्ष्मी, लक्ष्मी बेटे, हाँ सुबह को पाँच बजे, अभी मैं पोल कराऊंगा पढ़ाने के बाद, आप पहले जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लिया करो जब मैं कहता हूँ। सर एप्लीकेशन कैसे ज्वाइन करें, please tell me sir please. Application join कर लेना आप, एप्लीकेशन ज्वाइन करने के तरीके सारे बच्चों को पता ही हैं, प्ले स्टोर पर जाओ और ज्वाइन करो, बस अपना जो है रजिस्ट्रेशन कर लो, उसके ऊपर ज्वाइन हो जाएगी एप्लीकेशन। Very good.
Very good Nihi Rani, Nihi Rani very good. देखो सही बताया बेटे आपने। एक हेडिंग लिखो नोट और जबरदस्त बात सीख लो एक, जो आपके अंदर हिम्मत है तो जबरदस्त बात सीख लो, यदि आपने क्लास अलेवेंथ में इस चीज को नहीं सीखा था। अब हम सीखेंगे हम सीखेंगे कार्बन परमाणु की प्रकृति। कार्बन परमाणु की प्रकृति ये बहुत जरूरी है आपके लिए बेटे। organic chemistry पढ़नी है तो कार्बन परमाणु की प्रकृति आपको आनी चाहिए, जिसे हम कहते हैं nature of carbon atom. Nature of carbon atom आपको सीखना पड़ेगा हर एक हालत में, जो जिंदगी के मजे लेने हैं तो। और यदि जिंदगी में परेशान ही रहना है, रोते ही रहना है हरदम, ईश्वर ने भगवान ने कितना भी आपको दे दिया फिर भी रो ही रहे, सर मेरे पास ये नहीं है, मेरे पे इस चीज़ की कमी है, मेरे पास पैसों की कमी है, मेरे पास खाने की कमी है, मेरे पास टीचर्स की कमी है, ठीक है। <laughs> तो जिसे रोने की आदत है वो तो रोता ही रहेगा बेटे, पर हमें समस्याओं का सामना करना चाहिए हंसी खुशी, ठीक है। आप देखो सुबह को हम पाँच या छः बजे न्यूमेरिकल सीरीज चलाएंगे, उसे कंटिन्यू करेंगे, और रात को दस बजे हम थ्योरी को कंटिन्यू करेंगे, जिससे दोनों तरह के बच्चों की प्रॉब्लम समाप्त हो जाए, क्योंकि बच्चे परेशान है ना बहुत ज़्यादा, ठीक है। हाँ ठीक है, चलो देखो कार्बन परमाणु की प्रकृति में ध्यान से समझना हर एक चीज़ को। यहाँ देखो पहली बात, मान लो आपके पास कोई ऐसा कार्बन परमाणु है जो अकेला है। अकेला का मतलब हाइड्रोजन तो इसकी संयोजकता पूरी कर ही रहे होंगे, अकेले का मतलब अकेला नहीं कि वो किसी दूसरे कार्बन एटम से नहीं जुड़ा हुआ है, ऐसा कार्बन एटम है मान लो आपके पास। तो यदि ऐसा कार्बन एटम आपके पास है ना बेटे, तो इस कार्बन एटम को ध्यान रखना कि इस कार्बन एटम को हम कहते हैं वन डिग्री। क्या कहते हैं? वन डिग्री, या फिर प्राइमरी, या तो वन डिग्री कहो या प्राइमरी कहो, या आप कहो प्राथमिक, हिंदी में कहते हैं प्राथमिक, प्राथमिक कार्बन एटम। बताओ ये बात समझ में आई क्या? जो अकेला कार्बन एटम है, हाइड्रोजन से तो उसकी संयोजकता पूरी हो ही रही होगी, जो अकेला कार्बन एटम है उसे हम वन डिग्री कार्बन एटम या प्राइमरी कार्बन एटम या प्राथमिक कार्बन परमाणु कहते हैं। बताओ क्लियर हो रही क्या बात? इसे कहते हैं प्राथमिक कार्बन परमाणु, ठीक है। हाँ हाँ ठीक है। कैरियर व्लॉग्स, अब अगली बात कर रहे, चलो अच्छा, मान लो मैं एक अजीबो गरीब कंपाउंड यहां लिखता हूं, यहां लिखता हूं अजीबो गरीब कंपाउंड, आप ध्यान से देखना। यहां हमने लिखा सी एच थ्री, उसके बाद लिखा सी एच और इसके ऊपर जोड़ दिया हमने यहाँ सी एच थ्री, और फिर हमने लिखा C H two, C H two के बाद लिखा सी और इसके ऊपर जोड़ दिया सी एच थ्री, और यहाँ भी जोड़ दिया सी एच थ्री, और यहाँ जोड़ दिया हमने सी एच टू, और यहाँ जोड़ दिया हमने C H three. Now look at this compound, बहुत ध्यान से देखो इस कंपाउंड की तरफ, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से देखो। जब आप इस कंपाउंड को देखते हो, इस यौगिक को देखते हो, तो इस यौगिक में जरा इस वाले कार्बन के ऊपर गौर फरमाओ, जरा इस कार्बन के ऊपर, और मुझे यूं बताओ ये कार्बन डायरेक्टली कितने कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है? नहीं रचित, बिल्कुल नहीं। देखो सुनो मेरी बात, हम organic chemistry या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जब भी पढ़ते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के या इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के नाम हमें इंग्लिश में ही लिखने चाहिए। यौगिकों के नाम हमें इंग्लिश में ही लिखने चाहिए बेटे। रचित बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचना कि इंग्लिश में लिखने पर नंबर कटेंगे, इंग्लिश में लिखने पर नंबर ज़्यादा मिलेंगे। सुन लो इस बात को ध्यान से, इंग्लिश में लिखोगे तो organic chemistry और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का नोमेनक्लेचर जब आप इंग्लिश में लिखोगे तो आपका इंप्रेशन बहुत अच्छा पड़ेगा एग्जामिनर के ऊपर, और भविष्य में तो आप फिर परेशान होने के ही नहीं है। नहीं तो आप जो है बारहवीं तक तो मजे ले लोगे हिंदी में लिख लिख के, और उसके बाद आप परेशान होते फिरोगे। तो इंग्लिश में लिखना है बस, बिल्कुल पक्की बात है एकदम। किसी भी यौगिक का नाम लिखना, चाहे वो इनऑर्गेनिक हो या ऑर्गेनिक कंपाउंड हो, you have to write in English, बिल्कुल ये कठोर नियम है। आप हिंदी में लिखोगे तो अभी तक तो लिख लोगे, बाद में परेशान हो जाओगे। जितने भी नए टीचर्स अपॉइंट हो रहे हैं वे सब B S C, M S C, B Ed, M Phil, P H D और दुनिया भर के एग्जाम पढ़ाई करके जब ही तो आ रहे होंगे, तो उन्होंने बी एस सी एम एस सी में तो इंग्लिश में ही पढ़े होंगे सारे नाम, एम फिल में और पी एच डी में इंग्लिश में ही सारे नाम पढ़े होंगे। और जब वे कक्षा बारह के स्टेट बोर्ड के, U P board, Bihar board, Jharkhand board, Madhya Pradesh board या फिर आपका राजस्थान बोर्ड के बच्चे को जब वे देखेंगे ना कि वो इंग्लिश में नाम लिख रहा, तो उन्हें बहुत अच्छा महसूस होगा, अच्छा महसूस होगा उन्हें बहुत, ये समझ लेना, ठीक है। देखो देखो बेटे, तो ये सी एच थ्री जो है, इस कार्बन को देखो, मैं आपको कह रहा कि इस कार्बन को देखो कि ये डायरेक्टली कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है। आप कहोगे कि सर ये तो कार्बन किसी भी कार्बन से नहीं जुड़ा हुआ। मैं पूछूंगा क्यों, आप कहोगे जी ये तो हाइड्रोजन है तीन बीच में। तो मैं कहूंगा बेटे नहीं, सुनो ध्यान से, ये तीन हाइड्रोजन बीच में नहीं है। ये जो कार्बन था ना, ये जो कार्बन था आपका जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, ये कार्बन, ये कार्बन इस वाले कार्बन से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। वो जो तीन हाइड्रोजन हमने बनाए वे तो एक बॉन्ड यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ ही तो बना रहा बॉन्ड। एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ा हुआ है, एक यहाँ जुड़ा हुआ है, एक यहाँ जुड़ा हुआ है, ऐसे ही तो है। एक कार्बन तो डायरेक्ट इस कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो हम संयोजकता पूरी करने के लिए ही तो उस हाइड्रोजन को यहाँ लिख रहे हैं, संयोजकता पूरी करने के लिए तो लिख रहे हैं उन हाइड्रोजन को हम यहाँ, ठीक है। तो यहाँ भले ही हमने सी एच थ्री लिख दिया, पर आपको पता होना चाहिए ये कार्बन डायरेक्टली एक ही कार्बन से जुड़ा हुआ है इस वाले से। तो यदि ये कार्बन डायरेक्टली एक ही कार्बन से जुड़ा हुआ है तो इस कार्बन को मैं प्राइमरी कार्बन एटम कहूंगा। क्या कहूंगा? प्राइमरी। ये प्राइमरी कार्बन एटम है, या आप कहो वन डिग्री कार्बन एटम है, या फिर कहो आप प्राथमिक कार्बन परमाणु है। तो ये होता है अकेला कार्बन भी प्राइमरी कार्बन एटम होता है। और यदि किसी कंपाउंड में कोई कार्बन सीधे केवल एक ही कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है तो उसे भी प्राइमरी कार्बन एटम या प्राथमिक कार्बन परमाणु या वन डिग्री कार्बन एटम कहते हैं। अब बताइए जरा, ये वाला कार्बन प्राइमरी कार्बन नहीं है क्या? तो यहाँ तो साफ साफ नजर आ रहा होगा this carbon is directly attached to this carbon, यानी एक एक ही कार्बन से अटैच है। तो ये भी प्राइमरी कार्बन एटम है और ये भी प्राइमरी कार्बन एटम है। देखो ये भी सिर्फ एक ही कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, ये भी प्राइमरी कार्बन एटम एक से जुड़ा हुआ है, ये भी प्राइमरी कार्बन एटम है, केवल एक ही कार्बन एटम से जुड़ा हुआ। तो primary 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 primary, ठीक है। अच्छा जरा इस कार्बन एटम को देखना बेटे, इसे देखो बेचारे को, ये कार्बन एटम कितने कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है? एक से तो इधर और एक से इधर। ये हाइड्रोजन बीच में नहीं है, ये दोनों हाइड्रोजन एक तो ऊपर जुड़ रहा होगा एक तो नीचे, ये वाला हाइड्रोजन नीचे जुड़ रहा होगा। तो ये वाला कार्बन एटम सीधे दो कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है। तो आप इसे क्या कहोगे? आप इसे कहोगे सेकेंडरी कार्बन एटम, सेकेंडरी, या फिर आप इसे कहोगे टू डिग्री कार्बन एटम, या फिर आप हिंदी में कहोगे द्वितीयक कार्बन परमाणु, द्वितीयक कार्बन परमाणु। बताना जरा, ये सेकेंडरी कार्बन एटम नहीं है क्या ये वाला? ये कार्बन एटम भी तो डायरेक्टली दो कार्बन एटम से अटैच है। This is also a secondary carbon atom या टू डिग्री कार्बन एटम या द्वितीयक कार्बन परमाणु, ठीक है। अच्छा चलो इस कार्बन एटम को देखो, इसकी जन्मपत्री बनाते हैं इस वाले कार्बन एटम की, बना दोगे इसकी जन्मपत्री? हाँ हाँ रचित, वेरी गुड, समझ रहे तुम तो यार, बिल्कुल एकदम समझदार हो गए बच्चे, वही समझदार बच्चे हो गए। नमस्ते नमस्ते माहेश्वरी मिश्रा, नमस्ते बेटे। चलो देखो अब यहाँ एक बच्चा और समझदार है, सुनील सोनी, समझदार बच्चा।
नीही रानी, ये भी समझदार बच्चा है भाई। देखो ये कार्बन एटम डायरेक्टली तीन कार्बन एटम से अटैच है, इस वाले से, इस वाले से और इस वाले से। तो इसे आप क्या कहोगे? इसे कहोगे आप tertiary carbon atom, tertiary carbon atom कहो या थ्री डिग्री कार्बन एटम कहो, या हिंदी में कहना है तो तृतीयक कार्बन परमाणु कहो, तृतीयक कार्बन परमाणु। समझ में आ रही बात? देखना जरा इस वाले को, इसका अंदाज ही दुनिया से निराला है और इसके गुरुजी ने कहा है इसका भविष्य जल्दी बदलने वाला है। देखो जरा इसे, इसे देखो ध्यान से। ये कार्बन एटम डायरेक्टली एक दो तीन चार, चार कार्बन एटम से डायरेक्टली अटैच है, चार कार्बन एटम से डायरेक्टली अटैच है, तो इसे कहते हैं क्वाटरनरी। क्या कहते हैं? क्वाटरनरी कार्बन एटम, या फिर फोर डिग्री कार्बन एटम, या फिर हिंदी में कहेंगे चतुर्थक, चतुर्थक कार्बन परमाणु। तो ये होती है कार्बन एटम की नेचर। बताओ समझ में आया क्या कार्बन परमाणु का नेचर कैसे चेक करते हैं? यदि कार्बन परमाणु का नेचर आपके समझ में आया ना, तो जल्दी से चैट बॉक्स में दिल बना दो, आग बना दो, दिल बना दो, आग बना दो, दिल बना दो, आग बना दो जल्दी से। यदि आपको प्राथमिक कार्बन परमाणु, द्वितीयक कार्बन परमाणु, तृतीयक कार्बन परमाणु, चतुर्थक कार्बन परमाणु समझ में आए हैं, यदि आपको primary, secondary, tertiary, quaternary carbon atom समझ में आए हैं, ठीक है ना। और यदि आपको one degree, two degree, three degree और फोर डिग्री कार्बन एटम समझ में आए हैं, तो जल्दी से दिल बना दो, आग बना दो, दिल बना दो, आग बना दो और आगे चलते हैं। बस स्क्रीनशॉट ले लिया करो हमारे देश के बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लिया करो जरूर, स्क्रीनशॉट ले लो बेटे, कितनी बार कहूँ, ले लो स्क्रीनशॉट। क्या रखा है इस दुनिया में, जो भी रखा है स्क्रीनशॉट में ही रखा है बस, और तो कुछ है ही नहीं। ठीक है, कोई कोई बच्चा तो यहाँ ऐसा है जो जो जब मैं सामने आता हूँ ना स्क्रीन के, मैं सामने आया थोड़ा सा मुस्कुरा रहा तभी स्क्रीनशॉट लेगा। जब मैं कहूँगा स्क्रीनशॉट लेने को, जब लेगा ही नहीं स्क्रीनशॉट, जब जरूरत है। ले लिया गया स्क्रीनशॉट। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। चलो देखो बेटे, आज तुम्हें एक खतरनाक चीज सिखा दूं। चलो ये जो चीजें हम पढ़ रहे हैं ना बेटे, ये ऐसी चीजें हैं कि बच्चा जो है ना वो अलेवेंथ भी कर जाता है, ट्वेल्थ भी कर जाता है, बी एस सी भी, एम एस सी भी, सब कुछ कर गया, और उसे ये चीज़ें अब तक समझ में नहीं आई। बहुत सारे मैंने ऐसे टीचर देखे मैं फंसे पड़े इस चीज़ में, इस चीज़ में फंसे पड़े। देखो ध्यान से देखना, देखो अब हम समझेंगे कि नॉर्मल एल्केन क्या होता है? नॉर्मल, ठीक है, नॉर्मल, और नॉर्मल का भाई है आइसो, और इसी का भाई है नियो। इस चीज से बच्चे बहुत डरते हैं। ये तीनों तरह के एल्केन कैसे होते हैं, दिमाग की खिड़कियां खोल के बैठ जाना बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल खोल के बैठ जाना दिमाग की खिड़कियां। सारी उम्र समझ में नहीं आने के, नहीं तो ये सारी उम्र नहीं आने के समझ में, पढ़ाई कर लोगे दुनिया भर की, ये चीजें नहीं आने की समझ में। नॉर्मल, आइसो और नियो एल्केन का क्या मतलब होता है, इस चीज पे हम प्रकाश डाल लेंगे। अब ध्यान से देखना, जैसे मान लो यहां से स्टार्ट करते हैं, चलो मान लो मैंने लिखा कि हमें नॉर्मल प्रोपेन बनाना है। नॉर्मल प्रोपेन, नॉर्मल प्रोपेन का क्या मतलब है? नॉर्मल प्रोपेन का मतलब होता है सीधी श्रृंखला वाला प्रोपेन। हाइड्रोजन नहीं मैं लिख रहा हूं, आप पूरे कर सकते हो आप हाइड्रोजन अपने आप, संयोजकता तो कार्बन की पूरी कर ही लोगे, कर लोगे ना पूरी। तो नॉर्मल प्रोपेन का मतलब तीन कार्बन एटम सीधी श्रृंखला में जुड़े हुए हैं, और जो थोड़ा सा ज्यादा इतराना है, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर दिखानी है, तो आप ऐसे दिखाना है, ऐसे, ऐसे देखो, देख रहे हैं, ये यहाँ भी कार्बन एटम है, यहाँ भी कार्बन एटम है, यहाँ भी कार्बन एटम, तो ऐसे दिखा सकते हो आप। ये नॉर्मल प्रोपेन होता है। नॉर्मल का मतलब सीधी श्रृंखला वाला, नॉर्मल का मतलब सीधी श्रृंखला वाला, ठीक है, सिंपल चेन हाइड्रोकार्बन। अब देखो, मान लो मैं कहूं कि यार हिम्मत है तो नॉर्मल ब्यूटेन बना के दिखाओ, हिम्मत है तो नॉर्मल ब्यूटेन बना के दिखाओ। आप कहोगे जी ब्यूटेन का मतलब चार कार्बन होते हैं, सीधे जोड़ देंगे, हाइड्रोजन पूरे कर देंगे हम, कर दोगे ना हाइड्रोजन पूरे। तो हमें बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर में यदि इसे दिखाना है, एक दो तीन चार, ऐसे दिखा सकते हो। ये नॉर्मल ब्यूटेन है। क्या है? Normal butane. अच्छा मैं कहूँ नॉर्मल तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन को पेंट कहते हो ना आप, नॉर्मल पेंट एन, पांच कार्बन, एक दो तीन चार पांच, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, हो नहीं गया, हो गया ना। अब यदि मैं कहूँ कि चलो हिम्मत है तो नॉर्मल हेक्सेन बताओ यार, ओ दारा जी नॉर्मल हेक्सेन बताओ, तो आप कहोगे जी छह कार्बन है जी, एक दो तीन चार पाँच छः, और बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर ऐसा होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसा होगा। ठीक है बेटे, अच्छा, नॉर्मल हेप्टेन बना दोगे हमारे देश के बच्चों? नॉर्मल हेप्टेन हमारे देश के बच्चे बना देंगे? हाँ जी हाँ जी, हेप्टेन का मतलब सात कार्बन है जी, एक दो तीन चार पाँच छः सात। बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर बना दोगे? हाँ जी, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, बना दिया जी, बना दिया, बना दिया जी, बना दिया बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। तो इस तरीके से आप नॉर्मल एल्केन तो बना दोगे, पर बेटे नॉर्मल एल्केन के बाद जो अगली चीज आपको दर्शन दे रही ना, वो थोड़ी सी खतरनाक है। यहां से खतरनाक चीज स्टार्ट कर रहा मैं। अब देखो, अब मैं आपको कह रहा कि मुझे हिम्मत है तो आइसोब्यूटेन बना के दिखाओ आप। आइसोब्यूटेन, आइसोब्यूटेन बना के दिखाओ। आइसोब्यूटेन कैसा होता है? हिम्मत है तो आइसोब्यूटेन बना के दिखाओ। अब यहाँ गरारी जाम आ जाती है, गरारी हो जाती है जाम। हाँ हाँ कोई बात नहीं रचित, जो बच्चे एप्लीकेशन पर पढ़ रहे हैं उन्हें तो स्क्रीनशॉट लेने की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि उन्हें तो पूरा सारे पी डी एफ मिल जाते हैं ना भाई। जो बच्चे एडवर्टाइज से परेशान हो रहे, जो बोर्ड पे जो मैं लिखता हूँ ये वाला आपको पी डी एफ चाहिए उससे परेशान हो रहे, और जो वीडियो लेक्चर देखते देखते इधर उधर शॉर्ट्स में घुस घुस जाते हैं यूट्यूब पर, परेशान हो जाता है ना जो बच्चा, उसके लिए तो एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन आपके टाइम को बचाता है, एप्लीकेशन आपको सारी सुविधाएं प्रदान करता है, टेस्ट सीरीज वाली भी सारी, इसलिए एप्लीकेशन है। आप जरा आइसोब्यूटेन का स्ट्रक्चर, आइसोब्यूटेन का स्ट्रक्चर बना के दिखाओ। अच्छा मैं बता रहा आइसो वाले सारे कैसे बनेंगे। देखो किसी बच्चे ने बनाया क्या? सर जी मज़ा आ गया, thank you thank you very much बेटे, मज़ा मुझे भी आता है, पढ़ाते हुए ही मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। ठीक है, ये तो गलत हो गया यार, जूडो फाइट फार्मर गलत हो गया बेटे, गलत हो गया बाबू। देखो जब भी आइसो प्रोडक्ट बनाने हो, ये क्या है, ब्यूट माने कितने कार्बन है, चार, ब्यूट चार कार्बन को कहते हैं। आइसो में से हमेशा एक घटाओ, कितने बचे, तीन। ध्यान से समझ लेना, बता रहा मैं आपको, दिमाग की खिड़कियां खोल लो अपनी, कभी कहो बाद में जी समझ में नहीं आ रहा कुछ भी क्या हो रहा है। पहला एग्जाम्पल लिया आइसोब्यूटेन पूछा, कोई ज्यादा बड़ा सवाल नहीं पूछ लिया, आइसोब्यूटेन पूछा कैसे बनेगा, तो ब्यूटे माने चार कार्बन, चार में से आइसो जब भी आता है घटा दो, तीन बचे, तीन कार्बन तो आप बना दो सीधे, वहां बनाऊं नीचे बना दूं, यहाँ तीन कार्बन तो सीधे बनाओ, एक दो तीन। हाइड्रोजन नहीं मैं पूरे कर रहा कहीं भी, हाइड्रोजन तुम करोगे पूरी अपने आप, ठीक है। अविनाश व्लॉग्स, सर इस चैप्टर पर रोज वीडियो आएगी। हाँ बेटे, चैप्टर कंप्लीट जब तक नहीं होता इसे पढ़ाऊंगा ही मैं। आइसोब्यूटेन चार में से एक गया तीन, तीन कार्बन बना दिए। अब जो इधर से एक कार्बन या इधर से छोड़ के नीचे एक कार्बन जोड़ दो, ये बन गया आइसोब्यूटेन। हाइड्रोजन तो जोड़ ही दोगे, भाई हाइड्रोजन तो आते हैं आपको, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ एक। भाई हाइड्रोजन नहीं मैं बना रहा, हाइड्रोजन आप अपने आप बना लेना, ठीक है। ये होता है आइसोब्यूटेन। अब आइसोब्यूटेन का स्ट्रक्चर आप ऐसा भी बना सकते हो, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। ये आइसोब्यूटेन है, और किसी ने ज़्यादा ही तरह के यूँ बना दिया ना, आइसोब्यूटेन है, ठीक है। और किसी ने यूँ बना दिया, आइसोब्यूटेन है। ये सारे आइसोब्यूटेन है, ये भी आइसोब्यूटेन है। ऐसा होता है आइसोब्यूटेन। अच्छा चलो आइसोब्यूटेन बना दिया। अब आप एक काम करो, मुझे आइसोपेंटेन बना के दिखा दो आप। चलो मान जाऊंगा आपको कि कुछ दम है आपके अंदर, देश को सुधारोगे आप। आइसोपेंटेन बना के दिखा दो, मान जाऊंगा देश को सुधारोगे आप। देश का भट्टा नहीं बिठाने के, नाश नहीं करने के देश का इसका। आइसोपेंटेन बना के दिखाओ आप, कैसे बनेगा। बनाया नहीं अब तक किसी ने, अभी तक नहीं बनाया किसी ने, बताओ। शॉर्ट ट्रिक जोक बेटे, आप एप्लीकेशन में जाओ ना, एप्लीकेशन में जाके आपको जो भी सिलेबस लेना है उस सिलेबस को परचेज पे क्लिक करो। आइसोपेंटेन किसी ने बनाया नहीं अब तक। देखो आइसोपेंटेन, आइसोपेंटेन, पेंटेन माने पांच कार्बन, यह कर दिया पांच, आइसो है तो एक घटाओ, कितने बचे चार। चार कार्बन को सीधे बनाओ, चार कार्बन को बनाओ सीधा, एक दो तीन चार, ठीक है। इधर से एक घटा लो या इधर से एक घटा लो, मर्जी है, एक घटाना, इधर से यहाँ बनाओ एक कार्बन यहाँ, देखो दिखाई दे रहा ना, हाँ ठीक है, यह है आइसोपेंटेन, ठीक है। एक दो तीन चार कार्बन तो सीधे बनेंगे, एक दो तीन चार, और इधर से दूसरे कार्बन पर एक कार्बन यहाँ जुड़ा होगा, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है आइसोपेंटेन का बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर। स्क्रीनशॉट ले लेंगे हमारे देश के बच्चे जल्दी से, हमारे देश के सारे बच्चे जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे। ले लिया हमारे देश के बच्चों ने स्क्रीनशॉट? हाँ हाँ बेटे हाँ, चलो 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 आगे चलते हैं। ले लिया ना, चलो बना के दिखाओ, हमारे देश के बच्चे बना के दिखाएंगे आइसोहेक्सेन। आइसोहेक्सेन बनाओ, आइसोहेक्सेन। आप कहो जी हेक्स माने छः कार्बन है, आइसो माने एक घटाना है, बराबर बचे पाँच, पाँच बचे तो पांच कार्बन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, इधर से एक छोड़ लो या उधर से छोड़ लो, ये बन गया जी, ये बन गया आइसोहेक्सेन। अब मैं कहूँगा बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर बनाओ, तो आप कहोगे पांच बना रखे जी, एक दो तीन चार पाँच, एक के ऊपर एक और जोड़ना, ऊपर की तरफ जोड़ दिया हमने, कोई दिक्कत नहीं है, ये बन गया स्ट्रक्चर, ठीक है बेटे। अब मैं कहूँगा चलो अच्छा मुझे आप आइसोहेप्टेन बना के दिखाओ, आइसोहेप्टेन कैसा बनता है बना के दिखाओ। आइसोहेप्टेन, आप कहोगे जी हेप्ट माने होते हैं सात कार्बन, एक घटा दिया बच गए कितने, छह कार्बन। छह कार्बन सीधे बनाने, एक दो तीन चार पाँच छः, और वो जो घटाया था उसे यहाँ बना दो छः, एक दो तीन चार पाँच छः, और एक यहाँ बना दो। ये बन गया आपका, क्या बन गया, आइसोहेप्टेन। अब जो बात मैं यहाँ बताने आपको जा रहा हूँ वो बात थोड़ी सी हजम नहीं होने की है। पहले ही मैंने हैशटैग लगा दिया, ये बात नहीं हजम होने की आपको, पहले ही बता रहा मैं, ये बात आपको हजम नहीं होगी। दस बजे रात को पढ़ने का फ़ायदा पता क्या है? हाँ मैं बताऊंगा रचित, अभी इस चीज़ के बारे में बताऊंगा। दस बजे पढ़ने का फ़ायदा पता क्या होता है? ये होता है कि आप बिल्कुल फ्री हो जाते हो, और वैसे भी दस बजे आप क्या करोगे, मुझे तो लगता नहीं पढ़ते पढ़ते सो जाओगे। यदि आप रीडिंग करोगे, रिवीजन करोगे, तो पढ़ते पढ़ते आप सो सकते हो। आप और टीवी वगैरह में घुसोगे, मोबाइल में घुसोगे, कुछ भी करोगे, पर आप अपना समय ही बर्बाद करोगे। पर जब हम पढ़ रहे होंगे तो हमारा समय का सदुपयोग हो रहा होगा यहाँ दस बजे, और मेरे लिए भी बहुत अच्छा टाइम है, रात को दस बजे और सुबह को पाँच बजे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड रुपेश, नब्बे नंबर आए आपके केमिस्ट्री में, very good very good. Shubham, Shubham, मेरा नाम रुपेश कुशवाहा है सर, ठीक है, वेरी गुड, वेल डन। देखो यहाँ जो है बेटे, मैं एक अलग चीज आपको बताने जा रहा, हमें पता चल गया आइसो वाले एल्केन कैसे बनाए जाते हैं, पर आपको जो है ना इस आइसो ऑक्टेन को देखना है। आइसो ऑक्टेन इस नियम का एक्सेप्शन है, इस नियम का अपवाद है आइसो ऑक्टेन। मैं पहले ही बता रहा आपको, सुन लो ध्यान से, एक्सेप्शंस are everywhere, अपवाद हर जगह हैं, हर जगह घुसे हुए। हमारे देश के कुछ लोगों का मानना यह है कि नियम किस लिए बनाए जाते हैं, तो ज़्यादातर लोग कहते हैं नियम इसलिए बनाए जाते हैं जिससे सब उनका पालन कर सकें और अच्छा जीवन व्यतीत कर सकें, इसलिए नियम बनाए जाते हैं। जैसे सुबह को उठना चाहिए, नहीं तो नियम ना होता तो हम रात को उठते। ठीक है, नियम इसलिए बनाए जाते हैं जिससे सब उनका पालन करें और अच्छा जीवन व्यतीत करें। पर बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कहते हैं नियम इसलिए बनाए जाते हैं जिससे उन्हें कोई तोड़ सके। <laughs> तो वे लोग होते हैं अपवाद। क्या होते हैं? अपवाद। तो इसी तरीके से हमारा iso octane is also exception of this rule, इस नियम का अपवाद है आइसो ऑक्टेन। आइसो ऑक्टेन में ऑक्टेन माने आठ कार्बन, आठ में से एक नहीं घटाना, तीन घटाने, कितने बचे? पांच बचे ना, कितने बचे? पांच। तो हमें वो वाला नियम यहाँ पालन नहीं करता आइसो ऑक्टेन। पांच बचे, पांच कार्बन बनाने हैं, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। कितने घटाए थे? तीन।
दो तो जोड़ दो यहाँ या फिर यहाँ जोड़ दो, और एक जोड़ दो इस जगह। ये होता है आइसो ऑक्टेन। क्या होता है? Iso octane. एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, दो तो इसके ऊपर जोड़ने, एक तो यहाँ जोड़ दिया, एक तो यहाँ जोड़ दिया, और एक जोड़ दिया इसके ऊपर। लो, आइसो ऑक्टेन का बॉन्ड स्ट्रक्चर ऐसा होता है। ठीक है बेटे। हाँ हाँ, शॉर्ट ट्रिक जोक बताया ना बेटे, मैंने आपको बता दिया कि आप एप्लीकेशन डाउनलोड करो, K M D Saharanpur application download करने के बाद उसमें आप जो भी आपको ऑल कोर्सेज पे क्लिक करो, ऑल कोर्सेज पे क्लिक करने के बाद जिस भी क्लास का कोर्स परचेज करना है उस पर क्लिक करो और परचेज करो, यह तरीका है। ठीक है। या फिर आप जो अपलोडेड वीडियोस हैं उनमें यदि स्क्रॉल करके ऊपर देखोगे ना तो आपको वहाँ भी पूरा का पूरा आपको एक डेमो मिल जाएगा, डेमोन्स्ट्रेशन की किस तरीके से आपको एप्लीकेशन को यूज़ करना है। ठीक है, लिख लिया बेटे? स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट लो, आगे चलते हैं, खतरनाक चीज़ सिखाता हूँ इससे भी ज़्यादा। आईसो हमारे समझ में आ गया, ले लिया ना स्क्रीनशॉट, ठीक है। इससे आगे चलते हैं। चलो देखो, अब हमें थोड़ी सी खतरनाक चीज़ सीखनी है। हमें सीखना है बेटे नियो। क्या सीखना है? नियो सीखना है। नियो तैयार हैं सब नियो सीखने के लिए? नॉर्मल हमने सीख लिया, आईसो सीख लिया, अब हमें नियो सीखना है। और आप नियोपेंटेन, नियोपेंटेन बनाओ पहले। अच्छा, नियोपेंटेन बना के दिखाओ जरा, नियोपेंटेन कैसे बनेगा। नियोपेंटेन, आप कहोगे कि सर नियोपेंटेन, चलो नियो आइसो में तो एक घटाते हैं, पेंटेन नियो में घटाते हैं दो, ध्यान रखना, आइसो में एक घटाते हैं, नियो में दो। पेंटेन माने पांच कार्बन और नियो माने दो घटाए, कितने बचे? तीन बचे, तीन बचे। तो तीन कार्बन तो आपको सीधे बनाने हैं, एक दो तीन, ये बना दिए। ठीक है, दो घटाए थे, इधर से एक छोड़ दो या इधर से छोड़ दो, ये दो जो घटाए थे ऊपर और नीचे बना दो, ये बन गया नियोपेंटेन। नियोपेंटेन को आप ऐसे दिखा सकते हो, ऐसे ऐसे, ये नियोपेंटेन है। या फिर आप ऐसे भी दिखा सकते हो, ऐसे, ये भी नियोपेंटेन है। समझ रहे, दोनों नियोपेंटेन है। ठीक है, ये दोनों नियोपेंटेन है। अब आप एक बात और सोच रहे होंगे यहाँ, जैसे कि मैं एक स्टेप पीछे लेता हूँ, चलो यहाँ सोच रहे होंगे कि सर जब आपने हमें नॉर्मल पढ़ाना शुरू करा था, नॉर्मल नॉर्मल प्रोपेन से क्यों पढ़ाना शुरू करा था आपने? हमें नॉर्मल इथेन सिखाते, तो ईथेन में तो दो ही कार्बन है, सीधी श्रृंखला रहेगी। मीथेन में एक ही कार्बन है, तो एक कार्बन तो हमेशा एक तरीके से ही रहेगा, उसमें क्या नॉर्मल आइसो नियो देखोगे। दो कार्बन तो हमेशा सीधी श्रृंखला में ही रहेंगे, उसमें क्या नॉर्मल आइसो नियो देखोगे। तीन कार्बन में तीन कार्बन से हमें स्टार्ट करना है। अब जब हम आइसो पढ़ रहे थे तो आइसो को कितने कार्बन से स्टार्ट करा हमने? चार से। आइसो को चार कार्बन से हमने स्टार्ट इसलिए करा क्योंकि चार कार्बन सीधे भी हो सकते हैं और वन साइडेड ब्रांच भी हो सकती है। आइसो का मतलब नॉर्मली वन साइडेड ब्रांच होता है, एक तरफ को जब शाखा निकली हुई हो। तो आइसो स्टार्ट होता है ब्यूटेन से ही, ध्यान रखना। आइसो कहाँ से स्टार्ट होता है? एल्केन में ब्यूटेन से स्टार्ट होता है। और जो नियो हम पढ़ रहे हैं अभी फिलहाल, नियो स्टार्ट होता है पांच कार्बन से। यदि मैं आपको कहूं नियो का मतलब होता है एक ही कार्बन पर दोनों तरफ यदि ब्रांच हो तो उसे नियो कहते हैं। डबल साइडेड ब्रांच वाले हाइड्रोकार्बन को या एल्केन को हम नियो एल्केन कहते हैं। तो नियो स्टार्ट होगा पांच कार्बन से ही, ठीक है। चलो अच्छा, इसे बना के दिखाओ, आप बना के दिखाओ नियो, नियो हेक्सेन बना के दिखाओ। अच्छा नियो हेक्सेन अब बना के दिखाओ, नियो हेक्सेन कैसे बनेगा? अब तो बना दोगे। आप कहोगे जी हेक्सेन माने छः कार्बन और दो घटा दो, छः में से दो घटा के चार बचेंगे। चार कार्बन तो आपको सीधे बनाने हैं, एक दो तीन चार, और ये जो दो घटाए ये इधर या इधर से कहीं भी ऊपर और नीचे जोड़ दो, ये बन गया नियो हेक्सेन। क्या बना? Neo hexane. चार कार्बन सीधे हैं, एक दो तीन चार, और ये दो कार्बन एक ऊपर एक नीचे। ये बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर है नियो हेक्सेन का, ठीक है। अच्छा नियो हेप्टेन बनाना, नियो हेप्टेन बनाना जरा। नियो हेप्टेन, हेप्ट का मतलब कितने कार्बन होते हैं? सात। दो घटाओ नियो के लिए, कितने बचे? पाँच। पांच कार्बन तो आप सीधे बनाओ, एक दो तीन चार पाँच, दो घटाए ऊपर नीचे एक एक बना दो, ये बन गया एक दो तीन चार पाँच, ये बना दिया। लो बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर भी बना दिया हमने, इसका बना दिया ना बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर, ये बन गया नियो हेप्टेन। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, ले लिया स्क्रीनशॉट। चलो आगे चलते हैं। देखो अब हमें सीखना है बेटे एक चीज और बना दो। अच्छा आप आप मुझे नियो ऑक्टेन बना के दिखा दो। नियो ऑक्टेन कैसे बनेगा? ऑक्टेन माने आठ कार्बन, आठ में से दो घटा दो, कितने बचेंगे? छः। छः कार्बन सीधे बना दो, एक दो तीन चार पाँच छः, दो घटाए थे इधर जोड़ दो। बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर बनाना है, एक दो तीन चार पाँच छः, और ये बन गया। लो ये बन गया नियो ऑक्टेन, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना जरा इसका, स्क्रीनशॉट लो।
हाँ स्क्रीनशॉट लो बेटे, ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है चलो आगे चलते हैं। अब मैं आपको थोड़ी सी खतरनाक चीज सिखा रहा हूँ और ध्यान से देखना जरा, थोड़ी सी खतरनाक चीज है, डरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल भी डरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, सिर्फ समझने पर ध्यान दो। अब हमें पता क्या सीखना है, अब हमें सीखना है, यहाँ एक हेडिंग लिख लो नोट। अब हमें सीखना है कि नॉर्मल एल्काइल ग्रुप कौन से होते हैं, normal alkyl group comma iso alkyl group कौन से होते हैं। अभी तो एल्केन सीखे थे ना भाई, नॉर्मल एल्केन सीख लिया, आइसो एल्केन सीख लिए और नियो एल्केन सीख लिए। अब एल्केन नहीं, alkyl group, normal alkyl, iso alkyl और नियो एल्काइल, इनकी भी बहुत आवश्यकता पड़ती है organic chemistry में, बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, इसलिए अब मैं आपको ही नहीं सिखाऊंगा क्या होते हैं नॉर्मल एल्काइल, आइसो एल्काइल और नियो एल्काइल ग्रुप क्या होते हैं, ध्यान से समझना। देखो जैसे मैं यहाँ से पढ़ाना शुरू करूँगा आपको और मैं आपको कहूँ कि सबसे पहले हम पढ़ेंगे नॉर्मल मिथाइल, सबसे पहले नॉर्मल मिथाइल पढ़ेंगे। चलो नॉर्मल मिथाइल क्या होता है, ठीक है, एक मिनट, यहाँ से पढ़ेंगे, चलो यहाँ से सबसे पहले पढ़ेंगे नॉर्मल मिथाइल। नॉर्मल मिथाइल क्या है? तो नॉर्मल मिथाइल का मतलब, मिथाइल माने एक कार्बन है और इस तरीके से एक बॉन्ड उसके ऊपर खाली है, हाइड्रोजन तो पूरे कर ही दोगे, एक बॉन्ड है तो तीन हाइड्रोजन जोड़ दोगे ऐसे सी एस थ्री, ये होता है नॉर्मल मिथाइल। यदि मैं आपको कहूँ नॉर्मल इथाइल बताओ जी कैसा होता है, तो आप कहोगे जी नॉर्मल इथाइल का मतलब ये है दो कार्बन है, हाइड्रोजन पूरे कर देंगे, एक बॉन्ड पड़ा हुआ है। यदि मैं कहूँ नॉर्मल प्रोपाइल बताओ कैसा होता है, नॉर्मल प्रोपाइल ग्रुप, तो आप कहोगे नॉर्मल प्रोपाइल ग्रुप ऐसा होता है जी, तीन कार्बन और एक बॉन्ड खाली, हाइड्रोजन हम पूरे कर देंगे। यदि मैं कहूँ नॉर्मल ब्यूटाइल बताओ कैसा होता है, नॉर्मल ब्यूटाइल ग्रुप, आप कहोगे जी नॉर्मल ब्यूटाइल ऐसा होता है सीधी श्रृंखला वाला, चार कार्बन हैं, हाइड्रोजन सबके पूरे हैं, लास्ट में एक बॉन्ड खाली है। यदि मैं कहूँ नॉर्मल पेंटाइल बताओ ना, तो आप नॉर्मल पेंटाइल भी बिल्कुल ऐसा ही बना दोगे, आप कहोगे एक दो तीन चार और एक पाँच और एक बॉन्ड खाली, ये नॉर्मल पेंटाइल ग्रुप है। ठीक है, ठीक है जी, नॉर्मल हो गए सारे के सारे। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम आइसो, जो असली खेल है। आइसो को मैं प्रोपाइल से ही स्टार्ट करूंगा, आइसोप्रोपाइल।
Isopropyl group. Isopropyl group का मतलब है प्रोपाइल माने तीन कार्बन, तीन कार्बन में से एक कार्बन घटाओ, कितने बचे? दो। दो कार्बन की सीधी श्रृंखला आप बनाओ, एक कार्बन, दो कार्बन, एक बॉन्ड खाली दिखाओ, ठीक है, और इसके ऊपर जो एक घटाया उस कार्बन को जोड़ दो, इसे कहते हैं बेटे आइसोप्रोपाइल ग्रुप। अपनी दिमाग की खिड़कियां खोल लेना, बिल्कुल बिल्कुल दिमाग की खिड़कियां खोल लेना बिल्कुल। मतलब हमने आइसो एल्केन पढ़े थे, अब हम पढ़ रहे हैं आइसो एल्काइल ग्रुप। क्या पढ़ रहे हैं? Iso alkyl group. तो आइसोप्रोपाइल ग्रुप ऐसा होता है, इसे आप कई तरीके से दिखा सकते हो। देखो, देखना जरा ध्यान से, ये इसका बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर हो सकता है, ठीक है। आइसो एल्काइल ग्रुप का बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर ये होगा, ये बॉन्ड खाली है एक, ठीक है, और मतलब एक टी बना हुआ है बस, क्या बना हुआ है? टी, एक बॉन्ड खाली है, ये तीन कार्बन है, एक बॉन्ड खाली है। आप चाहो तो बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर को यदि नहीं दिखाना चाह रहे, कंफ्यूजन हो रहा है इससे, तीन कार्बन हैं इस तरीके से और एक बॉन्ड इस तरह बीच में है, देखो तीन कार्बन। यदि कोई इसे ऐसे दिखाता है ना, ये तीन कार्बन है, एक कार्बन, दो कार्बन और तीन कार्बन और एक बॉन्ड ये दिखा दिया, ये तीनों एक ही चीज लिखी हुई है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये भी आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, ये भी आइसोप्रोपाइल है, ये भी आइसोप्रोपाइल है। यदि इसे पलट के मैं लिख दूंगा, मान लो मैं ऐसे लिख देता हूं कि एक बॉन्ड इधर दिखाया और ये पूरे पूरे हैं, ये भी आइसोप्रोपाइल है, ये सारे आइसोप्रोपाइल ग्रुप हैं। पर आइसोप्रोपाइल का फार्मूला सीखो। प्रोपाइल माने तीन कार्बन, तीन में से एक घटाया, दो बचे, दो को हमने सीधा बना दिया, एक बॉन्ड खाली दिखा दिया और उस बॉन्ड उसके ऊपर एक कार्बन और जोड़ दिया। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। ले लिया स्क्रीनशॉट? ले लिया ना? चलो आगे चलते हैं। आइसोप्रोपाइल हो गया हमारा। आइसोप्रोपाइल के बाद हमें सीखना है आइसो आइसोब्यूटाइल। बनाना जरा आइसोब्यूटाइल, हिम्मत है तो। आप कहोगे जी ब्यूटाइल है जी, चार कार्बन है, चार कार्बन में से एक घटा, बचे तीन कार्बन, तीन कार्बन को हम सीधे बनाएंगे, एक दो तीन, इसके ऊपर बॉन्ड खाली छोड़ेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद यहां से एक कार्बन छोड़ के यहां बनाएंगे। यह है आइसोब्यूटाइल। क्या है? आइसोब्यूटाइल। समझ में आ रहा ना? ये आइसोब्यूटाइल है, यानी आप इसे ऐसे बना सकते हो। देखो ये तीन कार्बन है, बीच में एक कार्बन जुड़ा हुआ, उसके ऊपर एक बॉन्ड खाली है, यानी ये तीन कार्बन हैं, बीच में एक कार्बन जुड़ा हुआ है, इसके ऊपर एक बॉन्ड खाली है। जो चीज ये है ना वही चीज ये है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। मतलब तीन कार्बन आपस में ऐसे भी जोड़ दो, एक दो तीन, और बीच में एक कार्बन है, इसके ऊपर बॉन्ड खाली है। हाइड्रोजन हर जगह के पूरे करने हैं। ये आइसोब्यूटाइल है, ऐसा होता है आइसोब्यूटाइल। क्या है ये? आइसोब्यूटाइल। समझ में आ रहा है ना? ठीक है।
<laughs> भाई हमारे देश के बच्चे जो है ना बहुत लाजवाब हैं, लाजवाब बच्चे हैं हमारे देश के। <laughs> आइसोपेंटाइल, क्योंकि देश को बहुत आगे ले जाना है ना। आइसोपेंटाइल बना के दिखाओ। पेंटाइल माने पांच कार्बन, पांच कार्बन में से एक गया, कितने बचे? चार कार्बन बचे। चार कार्बन आप सीधे बना दो, एक दो तीन चार, एक बॉन्ड दिखा दो, एक घटाया इधर से एक नंबर घटा के यहाँ, ये है आइसोपेंटाइल। आइसोपेंटाइल ऐसा होता है, ठीक है, ये है आइसोपेंटाइल। देखो एक चीज है इसमें, एक चीज मैंने मिस्टेक कर दी इसमें, ध्यान से देखना। आइसोपेंटाइल में आपको क्या करना है, जहां बॉन्ड खाली छोड़ा है उससे दूसरी तरफ से एक छोड़ के यहां जोड़ना है, ऐसा होता है आइसोपेंटाइल। ये आइसोपेंटाइल है, ध्यान रखना। जैसे इसमें से हमने अभी देखो यहां कंफ्यूजन को दूर करता हूं आपके। जब हम आइसोप्रोपाइल पढ़ रहे थे तो आइसोप्रोपाइल में तो हमने तीन में से एक घटाया, दो, दो सीधे बना दिए, एक बॉन्ड खाली छोड़ दिया, इधर से एक के बाद जोड़ना है, ठीक है, बॉन्ड के दूसरी तरफ से गिनना है एल्काइल में, आइसो एल्काइल में। देखो चार में से एक गया, तीन, तीन सीधे बना दिए, एक जो घटाया बॉन्ड की दूसरी तरफ से एक छोड़ के यहाँ जोड़ना है। पांच में से एक घटाया, चार, चार सीधे बना दिए, जो घटाया बॉन्ड के दूसरी तरफ से, इधर तो बॉन्ड छोड़ रखा खाली हमने, संयोजकता खाली है, फ्री वैलेंसी है, इधर से एक एक छोड़ के फिर जोड़ना है, ठीक है। तीन कार्बन आप ऐसे बना सकते हो, देखो एक दो तीन, ये तीनों कार्बन है, this this and this, उसके आगे दो कार्बन जुड़े हुए हैं इस तरीके से, और ये बॉन्ड खाली है। बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर भी बना सकते हो। ये होता है आइसोपेंटाइल ग्रुप, ठीक है बेटे, आइसोपेंटाइल। अच्छा यदि मैं कहूं आइसोहेक्साइल बनाओ भाई, आइसोहेक्साइल, तो आइसोहेक्साइल ग्रुप बना दोगे आप? आप कहोगे जी हाँ, हेक्साइल माने छह कार्बन, छह में से एक गया, बचे पांच कार्बन, तो सीधे बनाने, पांच कार्बन सीधे, एक दो तीन चार पांच और एक बॉन्ड खाली, इधर से गिनो, यहां जुड़ेगा एक कार्बन, ये है आइसोहेक्साइल ग्रुप, ठीक है। बना लोगे आइसोहेक्साइल? स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लिया, स्क्रीनशॉट, ठीक है। आगे चलते हैं। आइसोहेक्साइल आपने बना लिया, अब मुझे आइसोहेप्टाइल बना के दिखाओ। आइसोहेप्टाइल ग्रुप कैसा होता है? आइसोहेप्टाइल ग्रुप कैसा होता है? हेप्ट माने सात कार्बन, सात में से एक गया, छह बचे, छह तो हमें सीधे बनाने हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः, एक बॉन्ड दिखाना है, जो घटाया हमने एक, उसे इधर से गिन लो, यहाँ जोड़ो, ये बन गया आपका आइसोहेप्टाइल ग्रुप, आइसोहेप्टाइल, ठीक है। अब आइसो तो बना लोगे आप, आइसो बनाने के बाद अगले स्टेप पर आते हैं हम। आइसो बनाने के बाद अब हमें नियो देखने हैं बेटे, नियो, नियो एल्काइल ग्रुप। मैं यहाँ सबसे पहले स्टार्ट कर रहा Neopentyl group. Neopentyl बना के दिखाओ आप मुझे। नियो में कितने घटते हैं? दो घटते हैं ना। नियोपेंटाइल, पेंटाइल माने पांच कार्बन, नियो माने दो घटाने हैं, पांच में से दो गए, तीन बचे, तीन मुझे सीधे बनाने हैं, तीन सीधे बनाने हैं, एक दो तीन, एक बॉन्ड खाली छोड़ना है। इधर से गिनो, एक छोड़ के ये दो जो घटाए हैं ऊपर नीचे बना दो यहाँ, ये होता है नियोपेंटाइल ग्रुप, ध्यान रखना, इसे नियोपेंटाइल ग्रुप कहते हैं। अच्छा यदि मैं कहूँ नियो हेक्साइल बनाओ, नियो हेक्साइल बना दोगे? नियो हेक्साइल, नियो हेक्साइल बना दोगे क्या? आप कहोगे जी हाँ बिल्कुल बना देंगे। नियो हेक्साइल, हेक्साइल माने छह कार्बन, छह में से दो घटाए कितने बचे? चार बचे, चार कार्बन सीधे बनाने हैं, एक दो तीन चार, एक बॉन्ड खाली छोड़ना है, दो घटाए हैं, इधर से गिनो, एक तो ऊपर जोड़ दो, एक तो नीचे जोड़ दो, ये बन गया आपका नियो हेक्साइल। बताओ क्या प्रॉब्लम है? और यहाँ बच्चों ने जो है बारहवीं कर ली, ग्यारहवीं कर ली, बारहवीं कर ली, बी एस सी कर ली, एम एस सी कर ली, बी टेक कर ली, एम टेक कर ली, नॉर्मल आइसो नियो में फंसे पड़े सारे के सारे। नॉर्मल आइसो नियो समझ में ही नहीं आ रहा। ठीक है, लिख लिया नियो हेक्साइल, स्क्रीनशॉट ले लिया ना। चलो आगे चलते हैं। नियो हेक्साइल के बाद अगली बात करते हैं हम नियो हेप्टाइल की। अगली बात करते हैं नियो हेप्टाइल। बनाओ नियो हेप्टाइल। नियो हेप्टाइल कैसे बनेगा? हेप्टाइल माने सात कार्बन, सात में से दो घटाए कितने बचे? पांच बचे। पांच कार्बन सीधे बनाने हैं, एक दो तीन चार पाँच, एक बॉन्ड खाली छोड़ना है। इधर से गिन के में दो कार्बन जो घटाए थे ऊपर नीचे लगा दो एक के बाद, ये बन गया नियो हेप्टाइल ग्रुप। क्या बन गया? नियो हेप्टाइल ग्रुप बन गया बेटे। क्या बना? हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक। बस मेरा एक टॉपिक रह गया, इसे भी मैं कंप्लीट करा देता हूँ। ये जैसे ये टॉपिक कंप्लीट होगा, बस एक पॉइंट और सिखाना है मुझे आपको। आप स्क्रीनशॉट ले लो पहले इसका। ले लिया स्क्रीनशॉट? ठीक है, आगे चलते हैं। चलो अब देखो कितना मजा आने वाला है, अब देखो कितना मजा आने वाला है। एक हेडिंग लिख लो, नोट। दिमाग की खिड़कियां खुल जाएंगी, बिल्कुल दिमाग की खिड़कियां सारी खुल जाएंगी। देखो अब हमें बेटे, हमें सीखने हैं प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी, ठीक है, या फिर वन डिग्री, टू डिग्री या थ्री डिग्री एल्काइल ग्रुप। इनकी भी बहुत ज़रूरत पड़ती है, इन्हें सिखा दूँ जरा मैं आपको, ये बहुत ज़रूरी है सीखने।
सीखो जरा ध्यान से, इन्हें तैयार हो जाओ बिल्कुल एकदम। देखो यदि एग्जाम में आता है one degree propyl, one degree propyl बनाना है, तो वन डिग्री प्रोपाइल का मतलब यही है, ये ये वन डिग्री प्रोपाइल है, हाइड्रोजन में कहीं नहीं बना रहा। वन डिग्री प्रोपाइल का मतलब प्राइमरी प्रोपाइल है, या तो आप इसे प्राइमरी प्रोपाइल कहो या तो वन डिग्री प्रोपाइल कहो। और यदि वन डिग्री ब्यूटाइल आ गया तो बना दोगे। वन डिग्री ब्यूटाइल का मतलब जो बॉन्ड छुटा हुआ है वो प्राइमरी कार्बन पे होना चाहिए या वन डिग्री कार्बन के ऊपर। देखना जो बॉन्ड छुटा हुआ है वो वाला कार्बन प्राइमरी कार्बन है ना, ये कार्बन तो डायरेक्टली एक ही कार्बन से अटैच है, तो मैं इस वाले कार्बन को प्राइमरी कार्बन या वन डिग्री कार्बन कहूंगा, इसलिए ये प्रोपाइल ग्रुप है, वन डिग्री प्रोपाइल ग्रुप या primary propyl group. One degree butyl का मतलब चार कार्बन है और जो बॉन्ड छुटा हुआ है वो प्राइमरी कार्बन के ऊपर है, यानी वन डिग्री कार्बन के ऊपर बॉन्ड छुटा हुआ है। यदि वन डिग्री पेंटाइल किसी ने कह दिया तो है तो एल्काइल ग्रुप, मतलब पेंटाइल तो है ही, एक दो तीन चार पाँच, और जो संयोजकता खाली पड़ी है वो प्राइमरी कार्बन एटम के ऊपर खाली पड़ी हुई है संयोजकता। आपको बताया ना ये प्राइमरी कार्बन एटम है, क्योंकि ये कार्बन एटम केवल डायरेक्टली एक ही कार्बन एटम से अटैच है, इसलिए प्राइमरी कार्बन एटम है या वन डिग्री कार्बन एटम है, इसलिए इस पेंटाइल ग्रुप को प्राइमरी पेंटाइल ग्रुप या वन डिग्री पेंटाइल ग्रुप कहा जाता है। ठीक है। अच्छा मान लो टू डिग्री प्रोपाइल आ गया, टू डिग्री प्रोपाइल, ठीक है भाइयों बहनों, टू डिग्री प्रोपाइल कर लोगे। देखो two degree propyl, two degree propyl का मतलब होता है कि हाँ है तो प्रोपाइल माने तीन कार्बन ही, एक दो तीन, पर जो हमें एल्काइल ग्रुप में एक संयोजकता, एक बॉन्ड खाली पड़ा होता है, वो बॉन्ड जो खाली होगा वो सेकेंडरी कार्बन के ऊपर होगा। इन तीनों में से सेकेंडरी या टू डिग्री कार्बन एटम कौन सा है बताओ? आप कहोगे जी बीच वाला है सेकेंडरी कार्बन एटम। क्यों है? ये वाला कार्बन एटम ही तो डायरेक्टली दो कार्बन एटम से अटैच है, तो ये वाला सेकेंडरी कार्बन एटम है, इसके ऊपर बॉन्ड खाली होगा। ये है आपका two degree propyl group. Two degree propyl group is also called as isopropyl group, no doubt, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Isopropyl group is also called as two degree propyl group और सेकेंडरी प्रोपाइल ग्रुप। ठीक है बेटे। अच्छा टू डिग्री की जगह मान लो मैं सेकेंडरी लिख दूं तो कंफ्यूजन तो नहीं होने का कुछ? आप सेकेंडरी लिख दो, टू डिग्री लिख दो, प्राइमरी लिख दो या वन डिग्री लिख दो, एक ही बात है। मान लो मैं कहूँ सेकेंडरी ब्यूटाइल बनाओ ना, सेकेंडरी ब्यूटाइल बनाओ ना, आप कहोगे जी हाँ बना देंगे, एक दो तीन चार, और कहीं भी एक बॉन्ड सेकेंडरी कार्बन एटम पर दिखा देंगे। दो है ना secondary carbon atom, this one and this one, कहीं भी दिखा दो एक बॉन्ड, ठीक है। तो ये हो गया सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप। अब मैं कहूँ सेकेंडरी या टू डिग्री पेंटाइल ग्रुप बताओ कैसा होता है, टू डिग्री पेंटाइल ग्रुप बताओ कैसा होता है, तो आप कहोगे जी बता देंगे सेकेंडरी या टू डिग्री पेंटाइल ग्रुप बता दोगे। पांच कार्बन, एक दो तीन चार पांच, ये भी सेकेंडरी, ये भी सेकेंडरी, ये भी सेकेंडरी, किसी एक के ऊपर बॉन्ड छोड़ दो, ये बन गया सेकेंडरी पेंटाइल ग्रुप। किसी भी एक सेकेंडरी कार्बन के ऊपर बॉन्ड दिखा दो, सेकेंडरी पेंटाइल ग्रुप बन जाएगा। अच्छा बताओ सेकेंडरी हेक्साइल ग्रुप बना दोगे क्या? हाँ जी बना देंगे। हेक्स माने छह कार्बन, तीन चार पाँच छः, किसी एक के ऊपर बॉन्ड छोड़ दो, जो बीच के चार सेकेंडरी कार्बन एटम है, ये सारे इसके ऊपर बॉन्ड छोड़ दिया, सेकेंडरी हेक्साइल है, इस पे छोड़ दिया, इस पे छोड़ दिया, इस पे छोड़ दिया, सेकेंडरी हेक्साइल है। समझ में आ रही ना बात? ये सारे सेकेंडरी हेक्साइल ग्रुप हैं, ठीक है। बस बेटे सुबह सुबह एक टॉपिक रह गया, बस एक ये टॉपिक करवा दूं बस आपको मैं, ये टॉपिक करा दूं, ठीक है बेटे, सेकेंडरी हेक्साइल। अब बस स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। प्राइमरी वन डिग्री कर लिया, secondary two degree, tertiary three degree करना है। ले लिया स्क्रीनशॉट, ले लिया स्क्रीनशॉट। आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। अब मुझे जो है ना, आप टर्सरी वाले बना के दिखा दो बस, आप मुझे टर्सरी ब्यूटाइल बना के दिखा दो, टर्सरी ब्यूटाइल, टर्सरी ब्यूटाइल। तो टर्सरी ब्यूटाइल में ध्यान रखना, ब्यूटाइल में चार कार्बन है, एक घटाना पड़ेगा, तीन बचेंगे, तीन सीधे बनाओ, तीन तो बनाओ सीधे, एक दो तीन, और एक बनाओ ऊपर या नीचे कहीं। अब हमें पता है कि इनमें टर्सरी कार्बन एटम ये वाला है, इस पे बॉन्ड छोड़ के दिखाना हमें, ये है टर्सरी ब्यूटाइल, समझ रहे हैं आप, टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप है। अब यदि मैं कहूँ टर्सरी, टर्सरी ब्यूटाइल के बाद कौन सा आएगा, पेंटाइल, टर्सरी पेंटाइल ग्रुप बनाओ। तो टर्सरी एल्काइल ग्रुप में आपको एक घटाना पड़ता है, क्योंकि टर्सरी कार्बन हमें प्राप्त करना होता है ना, टर्सरी कार्बन पांच में से एक गए चार, चार कार्बन तो आप सीधे बना दो, एक दो तीन चार, इन दोनों में से किसी एक के ऊपर वो जो घटाया ना वो जोड़ दो, ये जोड़ दिया। अब टर्सरी कार्बन केवल ये है हमारे पास, इसके ऊपर एक बॉन्ड खाली दिखाना है, ये टर्सरी पेंटाइल ग्रुप है। आप ये काम बिल्कुल इस कार्बन पे भी कर सकते हो जब भी टर्सरी पेंटाइल ग्रुप होगा, ठीक है। अच्छा यदि कोई कहे कि टर्सरी या थ्री डिग्री हेक्साइल ग्रुप बना के दिखाओ, ठीक है। तो हेक्स माने छह कार्बन में से एक कार्बन घटाओगे तो बचेंगे पांच, पांच तो आप सीधे बनाओगे, एक दो तीन चार पाँच। बीच वाले तीन में से किसी एक के ऊपर ये जो घटाया वो जोड़ दो और उसी के नीचे बॉन्ड दिखा दो, क्योंकि वही टर्सरी कार्बन एटम बनेगा। हाइड्रोजन हर जगह पूरे करने हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, ले लिया स्क्रीनशॉट प्रवीण? प्रवीण बेटे स्क्रीनशॉट ले लिया क्या? मुझे आपकी क्लास पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है। Amit Singh, Pooja Rana, no sir, no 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 no. Manoj Kumar, sir मज़ा आ रहा है सर, अभी आप पढ़ाते रहिए सर, मज़ा आ रहा है। ठीक है, चलो एक चीज़ और सीख लो फिर, इसी नाम पर एक चीज़ और सीखो, एक खतरनाक चीज़ और सीख लो, एक हेडिंग लिख लो, नोट। नोट। देखो बेटे, आपको जो है ना बेटे, कार्बन का संकरण पता होना चाहिए। कार्बन का संकरण यानी hybridization of carbon atom, English में कह सकते हो hybridization of carbon atom. Carbon atom का संकरण, इसके बारे में भी नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है। हमारे पास जो ऑर्गेनिक कंपाउंड जितने भी हैं, जैसे मान लो ये कार्बन है और कोई कार्बन एटम ऐसा दिखाई दे रहा आपको जिसने चारों सिंगल बॉन्ड बना रखे हैं, तो आपको देखना है कि उसने कितने सिग्मा बॉन्ड बनाए हैं, आपको देखना है कि उसने कितने सिग्मा बॉन्ड कितने बनाए हैं। यहाँ लिख देता हूँ सिग्मा बॉन्ड, और सिग्मा बॉन्ड गिन लेना बस। सिग्मा बॉन्ड गिन के आपको हाइब्रिडाइजेशन या संकरण पता चल जाएगा। संकरण, कार्बन एटम का जो संकरण होता है ना, वो सिर्फ नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स पर डिपेंड करता है, नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स पर। और आपको पता है कि सिंगल बॉन्ड सिग्मा होता है, सबको पता है कि यदि कहीं सिंगल बॉन्ड है ना तो वो सिग्मा है, यदि कहीं डबल बॉन्ड है तो उसमें एक सिग्मा है एक पाई है, यदि कहीं ट्रिपल बॉन्ड है तो उसमें एक सिग्मा है, एक क्या है सिग्मा और दो है पाई, ठीक है, एक सिग्मा और दो पाई हैं। मतलब ये जरूरी नहीं होता कि ऊपर वाला सिग्मा नीचे वाले दोनों पाई, इसमें से जो भी सबसे पहले बना वो सिग्मा है तीनों में से, और बाकी जो बाद में बने हुए पाई बॉन्ड है। देखो यदि कार्बन ने चारों सिंगल बॉन्ड बना रखे हैं तो चारों सिग्मा होंगे, तो सिग्मा बॉन्ड चार हैं, और चार सिग्मा बॉन्ड हैं तो संकरण की क्रिया में चार कक्षक हिस्सा ले रहे होंगे, चार कक्षक, एक दो तीन चार। उन चार कक्षकों में एक तो कक्षक होगा एस का और तीन कक्षक होंगे पी के, तो संकरण क्या हो जाएगा एस पी थ्री संकरण। जो कार्बन एटम चारों सिंगल बॉन्ड बनाता है, वो कार्बन एटम S P three संकरण दिखाता है। अब यदि कोई कार्बन एटम ऐसा है कि उसने दो तो ऐसे ऐसे सिंगल बॉन्ड बना रखे, एक डबल बॉन्ड, तो आपको पता है single bond sigma, single bond sigma, double bond में एक ही सिग्मा। देखो डबल बॉन्ड में एक ही तो सिग्मा होता है, कितने सिग्मा हुए? तीन, तीन सिग्मा हुए, तो तीन ही कक्षक संकरण की क्रिया में भाग ले रहे होंगे। एक तो होगा एस कक्षक और दो होंगे पी कक्षक, तो एस पी टू संकरण होगा ऐसे कार्बन एटम का। यदि कोई कार्बन एटम आपको ऐसा दिखाई देता है ना, देखो ऐसा कि दोनों तरफ डबल बॉन्ड है, तो आपको पता है डबल बॉन्ड में एक सिग्मा, डबल बॉन्ड में एक सिग्मा, टोटल सिग्मा दो, दो सिग्मा है, तो संकरण की क्रिया में दो ही कक्षकों ने हिस्सा लिया होगा, उसमें एक एस कक्षक होगा एक पी, तो ऐसे संकरण को हम एस पी संकरण कहते हैं। ऐसा कार्बन एटम एस पी संकरण दिखाता है। और यदि कार्बन एटम ऐसा आ जाए कि एक तरफ तो ट्रिपल बॉन्ड, एक तरफ क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड और एक तरफ सिंगल बॉन्ड है, तो सिंगल बॉन्ड में एक सिग्मा, ट्रिपल बॉन्ड में भी तो एक ही सिग्मा होता है, देखो एक ही तो सिग्मा है, तो यहाँ दो ही सिग्मा बॉन्ड है, दो सिग्मा बॉन्ड है, तो संकरण की क्रिया में दो ही कक्षक हिस्सा ले रहे, एक तो एस कक्षक होगा एक तो पी कक्षक होगा, तो संकरण एस पी होगा। कुल मिला के बात यहाँ पहुंची कि भाई कार्बन चार तरीके से अपनी संयोजकता पूरी कर सकता है, पर संकरण वो तीन तरह के ही दिखाता है, या तो एस पी थ्री या तो एस पी टू या तो एस पी। ये दोनों एक ही जैसे संकरण है, एस पी है। देखो कौन से हैं, एस पी, देख रहे हैं ना। स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, लेना स्क्रीनशॉट ले लिया बेटे, ठीक है। अब देखो मैं एक बात बता रहा हूं आपको, स्क्रीनशॉट ले लिया सब बच्चों ने। एक बात बता रहा हूं, ये जितनी बेसिक चीजें मैंने आपको पढ़ाई है ना, बेसिक कंसेप्ट, ये बार बार गिर रहा, बार बार, ठीक है, कह रहा कि मुझे तो इस्तेमाल कर लो आज, देखो क्या हो रहा। जितने भी हमने बेसिक कंसेप्ट पढ़ा है organic chemistry का, इसके बिना आपको चैप्टर समझ में नहीं आएगा बिल्कुल भी। जितना मेरा टारगेट था आज का वो मैंने पूरा कर दिया, ठीक है। बाकी कल से मैं हैलोएल्केन का श्री गणेश कर दूंगा, यदि हमने <laughs> यदि हमने इस चीज़ को समझ लिया ना जो आज मैंने पढ़ाया है। कितने पेज पढ़े हमने? अट्ठारह पेज, टोटल अट्ठारह पेज हैं। जो ऐप वाले बच्चे हैं उन्हें अट्ठारह के अट्ठारह पेज मिल जाएंगे पी डी एफ के, ठीक है, जो एप्लीकेशन पर हैं बच्चे, ठीक है बेटे। बस आप मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.